ये देखिए इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, National Eligibility cum Entrance Test under graduation NEET UG 2023। देखिए सामने प्रैक्टिकल उदाहरण है आपके पास में कि सच्चा कौन था, ठीक है। तो इसी एक लाइक तो बनता है ना, और एक सब्सक्रिप्शन तो बनती है इस चीज के ऊपर, क्योंकि हमने आपके सामने निकाली है चीजें। हमने कहा था कि आज ये फॉर्म पक्का रिलीज होगा, तो रिलीज हुआ है। अब चलिए यहां से कुछ चीजें जो इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है उसके बारे में जरा ध्यान दीजिएगा। यहां बहुत सारे आपके पास कॉलेजेस के नाम हैं, ये आपको पहले से ही मालूम है, उसको हमें नहीं देखना है। जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होगा उसको हम ध्यान देने की कोशिश करेंगे। तो देखिए उसको एक बार ट्राई करते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां से तो आपको पता होना चाहिए। ये देखिएगा पहली चीज यहां पर इस फॉर्म में जो जो चीजें जरा ध्यान दीजिएगा इंफॉर्मेशन बुलेटिन में मार्क की गई हैं उसको भी ध्यान दे लें। देखिए क्या लिखता है, please follow the following instruction before filling the online application form. इनको आपके पास ध्यान से पढ़िए। पहला, no correction facility including category change. देखिए एक बार जो आपने कैटेगरी भर दी ना, वो भर दी, आप उसको बिल्कुल चेंज नहीं कर पाएंगे। मीन बाय अगर आपको करेक्शन का समय दिया भी जाएगा तो उसमें कैटेगरी चेंज नहीं कर सकते आप। आपने जो एक बार कैटेगरी फिल कर दी आप उसको बिल्कुल चेंज नहीं कर पाएंगे। तो देखिएगा यहां पर लिखा भी गया है, no correction facility including category change will be given at any stage after the registration. एक बार आपने रजिस्टर कर दिया तो कैटेगरी को आप चेंज नहीं कर पाएंगे। चलिए दूसरी चीज देखिएगा, be extremely careful in filling the application form, you can edit और modify the information before submitting each section, check again before pressing the submit button. ध्यान दीजिए, अगर जब तक आपने सबमिट बटन को प्रेस नहीं किया होगा तब तक आप कितनी बार चाहें एडिशन जो है, एडिटिंग जो है वहां पर कर सकते हैं, लेकिन एक बार आपने सबमिट कर दिया एप्लीकेशन तो उसके बाद में एडिटिंग करना अलाउड नहीं होगा। चलेगा, उसके बाद देखिएगा और जो यहां पर इंस्ट्रक्शन लिखी गई है जो इंपॉर्टेंट है, और देखिए बोल्ड लेटर्स में लिखी गई है। चलिएगा चलेगा तीसरे पॉइंट को ध्यान दीजिए, हमने इसके बारे में पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि ये रहेगा। चलिएगा देखिएगा, read instructions carefully about the photograph, उसके बाद जो सिग्नेचर है, left and right hand thumb impression है, फिंगर, उसके बाद थंब इंप्रेशन, और उसके बाद आपके ऑल सर्टिफिकेट बिफोर अपलोडिंग। तो ध्यान दीजिएगा जितनी भी आपके पास इंस्ट्रक्शंस हो, चाहे वो आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, फोटोज के साइजेस क्या होने चाहिए, इसके अलावा जो आपके पास बेसिकली राइट एंड लेफ्ट जो आपके पास हैंड है उसकी फिंगर और थंब के जो इंप्रेशंस हैं वो किस तरह से होने चाहिए, वो आपके पास यहां पर पूरी तरह से केयरफुली आपको मेंशन करते हुए चलना है। उसके बाद देखिएगा mobile number and email ID Needed to be verified through OTP. ध्यान दीजिएगा, एक वैलिड ईमेल एड्रेस और एक वैलिड मोबाइल नंबर का आपके पास होना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। इसके बाद देखिए, please understand that this is the very important step. देखिए यहां पर मेंशन भी कर कर दिया है और पिछले वीडियो में भी हमने कहा था कि वेरीफाइड आपके पास मोबाइल और ईमेल एड्रेस का होना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। अगर आपका नहीं भी है, अगर आप मोबाइल फोन रखते ही नहीं है या आपको ऐसा लगता है कि आप बेसिकली सारी चीजें फॉलो नहीं कर पाएंगे, तो आप अपने गार्डियन पेरेंट्स का भी वहां पर नंबर और वहां की ईमेल एड्रेस जो है वो आप फॉलो कर सकते हैं। चलिएगा, इसके अलावा जरा ध्यान दीजिएगा फिफ्थ पॉइंट के ऊपर, same mobile number and email ID will be utilised for counselling purpose. ध्यान दीजिएगा, काउंसलिंग पर्पस के लिए भी आपको उसी सेम नंबर और सेम ईमेल आईडी का यूज करना है। Students are required to keep it alive and not close it before the counselling process process ends. देखिए कई बार क्या होता है ना, मैं तो, मेरे को तो मालूम है बच्चे ऐसा करते हैं, आ, जैसे मान लीजिए आप कहीं पर कोचिंग लेने गए थे तो कई लोगों का अच्छा exam नहीं होगा तो वो क्या करेंगे ना, सिम तोड़कर फेंक देंगे, ठीक है, या अपनी जो ईमेल आईडी होगी उसको डिलीट कर देंगे। देखिए ऐसा नहीं करना है, जब तक काउंसलिंग की प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाती है आपको उस नंबर के साथ बने रहना है, मीन बाय उसके ऊपर रिचार्ज आपको कराते रहना है ताकि वो अलाइव रहे, क्योंकि जितनी भी आपके पास इंफॉर्मेशन होगी उसी आपके पास मोबाइल नंबर और उसी पर्टिकुलर ईमेल आईडी के ऊपर आपको मिलेगी, तो उसको अलाइव रखना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। चलेगा, एक और इंफॉर्मेशन जो यहां पर लिखी गई है उसको भी मैं मेंशन कर दूं। यहां देखिएगा जरा क्या लिखा है, If the mobile number is international, then an additional number also need to be provided. आपके पास अगर आप विद्यार्थी वो हैं जो आपके पास इंटरनेशनली कहीं ना कहीं किसी ना किसी कंट्री में बैठे गए हैं, बैठे हैं और ये NEET अंडर ग्रेजुएशन का exam दे रहे हो, तो आपको वहां का जो नंबर है, इंटरनेशनल जो आपके पास नंबर है, उसके अलावा एक नंबर और देना जरूरी होगा। तो वो हो सकता है आप गार्डियन का नंबर दे दें, या हो सकता है India में जो आपके गार्डियंस हों कोई, उनका नंबर यहां पर डाल दीजिए, वो ज्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है ना कि जो आपके पास इंटरनेशनल नंबर्स होते हैं, कई बार वहां पर वो सर्विसेज अवेलेबल नहीं करवा पाती है NTA और वहां पर दिक्कतें हो जाती हैं। तो बेटर है जो इंडियन गार्डियंस हो उनका यहां पर एक एडिशनल नंबर वहां साथ में मेंशन कर दीजिए, वहां पर आपको इंफॉर्मेशन सेंड कर देगा NTA. क्लियर? उसके बाद देखिएगा, choose question paper medium carefully as it cannot be changed at a later stage. मैं इस पॉइंट को कहूंगा बहुत अच्छे से समझ लीजिए एक बार, क्योंकि देखिए होगा क्या, आपके पास वहां पर हमने थोड़ी देर पहले ही जब बेसिकली ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन से पहले जो नोटिस आया था उसको देखा था और हमने कहा था कि वहां पर बहुत सारी लैंग्वेजेस में आपका ही exam होने वाला है। आप हिंदी चूज करिए, English चूज करिए, मलयालम चूज करिए, जो आप बेसिकली चूज करना चाहते हैं वो आपकी इच्छा रहेगी। लेकिन अगर एक बार जो लैंग्वेज आपने मीन बाय जो आपने मीडियम ऑफ बेसिकली आपके पास क्वेश्चन पेपर है वो आपने चूज कर लिया तो आप उसको वापस से चेंज नहीं कर पाएंगे। तो स्पेसिफिकली याद ध्यान कर कर चलना है, ये पॉइंट बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। एक बार जो आपने फॉलो कर लिया उसमें कोई चेंज नहीं हो पाएगा। चलेगा, और चीजों के बारे में जरा ध्यान देते हैं। ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये सारी चीजों के बारे में मैंने पिछली जो नोटिस आपको दिखाई थी वहीं पर ये सारी चीजें आपको बता दी हैं। भूलना नहीं है, सेवेंथ मई 2023 शाम को, मीन बाय दोपहर के समय आपके पास 2 बजे पेपर स्टार्ट होगा और पांच बज के बीस मिनट पर खत्म हो जाएगा। ये चीज ध्यान करके चलिएगा। अब चलिए, ये जितनी भी आपके पास बेसिकली जो चीजें हैं वो हमने यहां पर देख ली हैं, तो इसको नहीं मैं आपको वापस से पढ़ूंगा क्योंकि इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। और ऑनलाइन माध्यम ही एक माध्यम होगा, ये चीज ध्यान दीजिएगा। ऑनलाइन माध्यम के बिना अगर आप किसी और मोड से सबमिशन करना चाहते हैं एप्लीकेशन की, वो आपको वैलिडेट नहीं है, ये चीज ध्यान करके चलिएगा। चले क्लियर, और देख लेते हैं कोई और बेसिकली यहां पर इंफॉर्मेशन तो नहीं दी गई है। चलेगा, हम बेसिकली जो स्टेप्स होते हैं उनको एक बार ट्राई करते हैं, देखते हैं, समझते हैं कि वो क्या कहना चाहता है इस बार NTA. यहां देखिए स्टेप नंबर 1 रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है। अब यहां पर क्या लिखता है, register for the online application form and note down the system generated application number. यहां पर ध्यान दीजिएगा, स्पेसिफिकली आपको नोट डाउन कर कर रख लेना है जो आपको सिस्टम ने एप्लीकेशन नंबर जो है वो जनरेट कर कर दिया है। याद कर लीजिए, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, आपके पास बेसिकली जब फॉर्म फिलिंग के लिए जाते हैं वहां पर सिस्टम के द्वारा जो आपके पास एप्लीकेशन नंबर जनरेट कर कर दिया जाता है उसको राइट डाउन नहीं करते और बाद में उनके साथ दिक्कतें होना शुरू हो जाती है। ध्यान दीजिएगा, आपको सिस्टम जनरेटेड जो एप्लीकेशन नंबर होगा जो आपको मिलेगा उसको कहीं ना कहीं नोट डाउन कर कर प्रिजर्व कर कर रखना है, याद करके चलना। उसके बाद देखिए, the candidate should provide the required details while filling the online application form. The candidate must also create password. आपको एक स्पेसिफिक टाइप का पासवर्ड खुद से सेट करना है and choose security questions and enter an answer. तो देखिए वहां ना आपको एक जो भी सिक्योरिटी क्वेश्चंस होंगे वहां पर बहुत सारे होते हैं, ठीक है, उनमें से कोई भी क्वेश्चन आप चूज कर लीजिए, उसका आंसर फिल कर दीजिए, पर याद होना चाहिए कि जो भी आपने चूज कर लिया एक बार क्वेश्चन, वही आपके पास आंसर आपको याद रहना चाहिए, ये चीज ध्यान करके चलिए। अब देखिए, after successful submission of the personal detail and application number will be generated and it will be used to complete the remaining steps of the application form and will also be required for the all future reference, correspondence and for subsequent logins. The candidate will be able to log in directly with the system generated application number and the password created. Password आपको खुद क्रिएट करना है, सिस्टम आपको एक एप्लीकेशन नंबर खुद से प्रोवाइड करेगा, उसको प्रिजर्व कर कर रखिएगा, क्योंकि जब भी आपको लॉगिन करना होगा तो पासवर्ड और एप्लीकेशन नंबर की आपको हमेशा रिक्वायरमेंट रहेगी। चलिएगा स्टेप नंबर 2 देखते हैं, यहां पर क्या बताता है। एप्लीकेशन फॉर्म लिखा है जी, तो चलिएगा यहां पर क्या चीज मेंशन की गई है उसको जरा ध्यान दीजिएगा।
The candidate can log in with the system generated application number and pre-created password for completing the application form, including filling up personal detail, choosing the question paper medium, examination cities, providing the details of the educational qualification and uploading the images and documents if any. ध्यान दीजिएगा, आपको इमेजेस या डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना मैंडेटरी है। अगर आप नहीं करेंगे तो वो आपकी सबमिशन हो ही नहीं पाएगी, और अगर सबमिशन हो भी गई तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। याद कर लेना इस चीज को, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिएगा अब यहां पर ध्यान दीजिए, क्योंकि मैंने कहा था कि जो बेसिकली आपके फोटोग्राफ्स होंगे वहां पर क्या-क्या चीजें आपको मेंशन करी होंगी वो इंपॉर्टेंट। देखिए, upload scanned images of the candidates recent passport size photograph, recent होना चाहिए, पुराना नहीं चलेगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान दीजिए, अभी दिख रहा है ना सभी को, ठीक है। सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। देखिए आप ही के लिए बनाते हैं, और अगर आप हमें मोटिवेट नहीं करेंगे तो ऐसे वीडियोस हम कैसे बनाएंगे। ऐसी इंफॉर्मेशन देखिए, कल ही मैंने आपको कह दिया था, किसी भी प्लेटफॉर्म पर आपको यह इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं थी कि सिक्स मार्च, सिक्स आपके पास मार्च 2023 को शाम के समय नोटिफिकेशन रिलीज होगी। हमारी बात सत्य हुई है, इस सत्यता के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है ना, बनता है। देखिए आपकी बात सत्य हो जाए तो आपके, आपकी तो पीठ थपथपाई जाती है। तो आप तो हमारे से नहीं मिल पा रहे हैं डायरेक्टली फिजिकल फॉर्म में, वर्चुअली मिलते हैं, तो हमारे लिए तो बेसिकली पीठ थपथपाना क्या होगा, सब्सक्रिप्शन। आप सब्सक्राइब तो करिए एक बार ना, देखिए कैसी कैसी आपके पास इस चैनल के ऊपर आपको वीडियोस मिलेंगी, कहीं नहीं मिलेंगी। और जितना आपके पास आपके पढ़ने का कंटेंट आपकी जरूरत है ना, हम सब प्रोवाइड करते हैं। आप बने तो रहिए एक बार, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। चलिए आप जरा ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या-क्या चीजें जरूरी होंगी। देखिए आपके पास अपलोड करनी है scan images of the candidates recent passport size photograph, postcard size photograph, इसके अलावा signature, left and right hand thumb finger impressions, इसके अलावा कैटेगरी सर्टिफिकेट इफ एप्लीकेबल, अगर कैटेगरी है तो, उसके बाद सिटीजनशिप सर्टिफिकेट इफ एप्लीकेबल, उसके बाद आपके पास में जो बेसिकली आपके पास फिजिकली हैंडीकैप्ड है वो वाला सर्टिफिकेट, और एड्रेस प्रूफ, प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस प्रूफ आपके पास होना अनिवार्य हो। चलो ही चलो, एक और बात अब ध्यान दीजिए, मैंने कल भी आपको कहा था स्पेसिफिकली, देखिए हैरानी की बात पता है क्या है, कल बहुत बच्चे बोले थे अरे सर झूठे हो, झूठे हो, झूठे हो।
गर्मी लग रही है, देखो बहुत गर्मी लग रही है, पर क्या करें, आपके लिए बनाते हैं ना, सत्य हुई ना हमारी बात। आज 6 मार्च है, 6 मार्च 2023 को क्या फॉर्म आया या नहीं आया, बताओ ना कमेंट सेक्शन के अंदर कि अब बोलो ना हम सत्य बोलते हैं, अब क्यों नहीं बोल रहा कोई? सब्सक्राइब करना आपके पास बोलना चाहिए, आपको तो लोगों के साथ शेयर करना चाहिए ना, अब क्यों नहीं कर रहे हो अब आप शेयर? शेयर करो ना सारी चीजों को, ध्यान दो। अरे कर दो भाई शेयर, शेयर करने से ना हमेशा आपके पास मोटिवेशन मिलती है हम लोगों को। अच्छा चलो देखते हैं। हाँ जी हाँ जी, syllabus देखिए अभी हम सामने पढ़ रहे हैं, आपके सामने पढ़ेंगे, सामने पढ़ेंगे, आपके सामने पढ़ाई कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं सारी चीज एक्सप्लेन करने वाला हूं विकल्प जी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और सजेंद्र जी आप अभी देखिए मैंने पढ़ा ही नहीं है, मैं क्यों पढ़ूं, मैं आपके सामने चीजों के बारे में बताऊंगा कि syllabus रिड्यूस हुआ नहीं हुआ, क्या चीज हुई, पर ध्यान दीजिएगा। अरे मैं सारी बातों का जवाब दूंगा, बने तो रहिए थोड़ी देर, सामने पढ़ रहा हूं। देखिए पता क्या होता है, छोटी छोटी बातें मगर मोटी बातें। शक्तिमान आता था ना पहले, सबने देखा होगा, पता नहीं आप लोगों ने देखा या नहीं देखा है, लेकिन एक बात पे ध्यान दीजिएगा, आपको एक चीज पे ध्यान ये देना है कि छोटी बातें अगर मिस हो गई ना तो देखिए मतलब आप समझ लीजिए कि बंटा धर हो गया। अब ये छोटी बातें यहां हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट बातें जिनका जरूरत है, जरा ध्यान दीजिए क्या है। देखिए recent photograph should either in colour और ब्लैक एंड व्हाइट। याद करके चलिए, पिछली बार आपने एक चीज देखी होगी कि आपके पास बेसिकली जो फोटोग्राफ है वो व्हाइट बैकग्राउंड के साथ होना चाहिए और वह मेंशनिंग की हुई थी स्पेसिफिकली कि कलर्ड होना चाहिए। लेकिन यहां पर देखिए क्या लिखा गया है, रिसेंट जो फोटोग्राफ है वो या तो आपके पास कलर्ड होगा या ब्लैक एंड व्हाइट होगा विद 80%। ध्यान दीजिए वर्ड क्या मेंशन किया गया है, with 80% face without mask. आपका जो फेस है वो 80% हिस्से जो आपका पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ, जैसे मान लीजिए मैं आपको एक चीज यहां पर बता देता हूं, जैसे मान लो आपके पास ये फोटोग्राफ है तो इस फोटोग्राफ का 80% जो हिस्सा है वो आपके पास फेस से कवर्ड होना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। ये चीज ध्यान करके चलिएगा, ये स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है। क्लियर? अच्छा जी, अ, अक्षय सचदेवा सर, आधार कार्ड ही होना चाहिए। देखिए मैंने थोड़ी देर पहले भी मेंशन किया था कि आधार कार्ड के अलावा आपके पास और भी डॉक्यूमेंट हैं जिनको आप यहां पर देख सकते हैं। क्लियर? तो ये चीज ध्यान करकर चलिए, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके अलावा जरा और चीजों को देख लेते हैं। देखिए सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, क्योंकि subscription is the motivation, motivation है जी हमारे लिए, आपके लिए हो या ना हो, मेरे लिए तो है, क्योंकि मुझे मालूम है जब मैं पिछले दिन वीडियो बना रहा था ना, तो मेरे अंदर की फीलिंग मुझे मालूम थी कि मुझे मालूम था कि आप लोग आएँगे और आप लोग हमें ही गालियाँ देंगे। लोग अनसब्सक्राइब कर कर गए। अरे अंदर से मैं टूट गया था, बहुत टूटा था मैं अंदर से, क्योंकि मुझे मालूम था मैं तो सत्य बोल रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास जो NTA ऑफिशियल्स है, मैं नाम नहीं बताऊँगा आपको स्पेसिफिकली कि मेरी किन किन तरह किन किन लोगों तक पहुँचती, लेकिन मुझे मालूम था और स्पेसिफिकली मालूम था कि आज ये नोटिफिकेशन आएगी। तो यार कर दो ना सब्सक्राइब करना, और लोग बच्चों के साथ तो शेयर कर ही सकते हो इस वीडियो को, इतना काम नहीं कर सकते क्या? करना जरूरी है, कर दीजिए यार, हमारे लिए भी थोड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। चलिए इसके अलावा देखिए क्या लिखता है, व्हाइट बैकग्राउंड का अभी भी होना बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। और एक चीज के ऊपर स्पेसिफिकली आपको ध्यान देना है, जब आप फोटोग्राफ खिंचवाने के लिए जाएँगे ना, तो आपके जो ईयर्स हैं वो यहाँ पर विजिबल होने चाहिए व्हाइट बैकग्राउंड के अगेंस्ट में, ये चीज ध्यान रखकर चलिएगा। इसके अलावा देखिए और क्या होना चाहिए, scanned photograph signature, life left and right hand finger and thumb impression should be in JPG format, clearly legible. याद करके चलिएगा, पीडीएफ फॉर्मेट नहीं बोला गया है, पीडीएफ फॉर्मेट मेंशन नहीं किया गया है। हमने पिछले भी जो आपका वीडियो था वहाँ पर भी स्पेसिफिकली कहा था कि पीडीएफ फॉर्मेट की आपके पास फोटोग्राफ के लिए जरूरत नहीं होगी, थंब इंप्रेशन के लिए जरूरत नहीं होगी, जेपीजी फॉर्मेट ही आपको वहाँ पर लेकर चलना है। क्लियर है जी? तो आपके पास second important point, scan photograph signature, left and right hand finger and thumb impression जो है वो आपके पास में जेपीजी फॉर्मेट में ही होगा, पीडीएफ में नहीं होना चाहिए। अरे बड़ा बुरा लग रहा है, 63 स्टूडेंट देख रहे हैं, ओ my गॉड। अरे अरे लाइक तो बनता है, 63 स्टूडेंट देख रहे हैं और यहाँ पर 18 ही लाइक मुझे नजर आ रहे हैं, ऐसा क्यों? अरे लाइक करने में क्या जाता है यार, थोड़ा सा लाइक कर देंगे ना। अरे कल मैंने गालियाँ भी तो खाई हैं, डिसलाइक्स भी तो आप ही लोगों ने दिए थे, लाइक्स कर दोगे तो क्या हो जाएगा, सब्सक्राइब कर दोगे तो। अरे देखिए सारी इंफॉर्मेशन अभी किसी के पास नहीं है, डायरेक्ट मैं आपके पास लेकर आया हूँ सबसे पहले। चलिएगा उसके बाद देखिएगा, ये तो समझ आ गया कि जेपीजी फॉर्मेट में ही आपके पास signature, left and right hand का जो आपके पास फिंगर और थंब इंप्रेशन है वो जेपीजी फॉर्मेट में ही होना आपके पास जरूरी है। इसके अलावा देखिएगा स्कैन्ड कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो क्लियरली एक्सप्लोर फीलिंग, अरे बहुत बढ़िया, थैंक यू वेरी मच। अगर आप कर देंगे ना, अरे देखिए आप, मैंने कहा ना जब आपको बेसिकली, अम, प्रोत्साहन चाहिए होता है तो आपकी पीठ थपथपाना जरूरी होता है, आपको भी तो लगे ना कि आपने कुछ अच्छा काम किया। अरे मैंने तो कल ही कह दिया था, जब आपके कल शाम को वीडियो हमने रिलीज किया था तो हमने कल ही कह दिया था इस चीज के बारे में। जाइए आप बेसिकली हमारे वीडियो सेक्शन को देखिए, वहाँ पर हमने स्पेसिफिकली मेंशन किया है कि आपके जो NEET का फॉर्म है वो आपका कल आएगा। वहाँ स्पेसिफिकली थंबनेल मेंशन्ड है कि कल आएगा, मीन बाय सिक्स मार्च 2023 को ही आना था, हमें मालूम था। क्लियर है? चलिएगा इसके अलावा देखिएगा।
Exam रजिस्ट्रेशन की जो आपके पास लास्ट डेट है वो है सिक्स अप्रैल 2023 शाम के 9 बजे तक आप बेसिकली सबमिट कर सकते हैं फॉर्म को, और ग्यारह बज के पचास मिनट रात के आप बेसिकली जो आपकी फीस होगी उसको डिपॉजिट कर सकते हैं। ये चीज ध्यान दीजिएगा। हाँ जी, इसके बारे में अभी मेंशन करते हैं रोहन जी कि जो रिपीटर्स हैं उनको बेसिकली कौन सा कोड फिल करना है। देखिए ये सारी चीजें ज्यादा प्राइम मोस्ट इंपॉर्टेंस की है जो यहां पर मेंशन, एक एक कर कर मैं सारी चीजों को यहां पर पढ़ रहा हूं, तो आप ध्यान देकर चलते रहिए, सारी चीजें बताऊंगा। सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, लाइक करना नहीं भूलना है, बच्चों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है। देखिए कल आपने ही डिसलाइक किया था, आपने ही अनसब्सक्राइब कर कर गए थे, आप में से बहुत सारे बच्चे। बात करेक्ट हुई जो हमने कहा था कि आज ही आएगा फॉर्म, कल नहीं। क्लियर? अब जरा ध्यान दीजिएगा, अगर आपके पास में कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो स्कैंड आपके पास डॉक्यूमेंट जो है वो अवेलेबल होना चाहिए। इसके अलावा सिटीजनशिप सर्टिफिकेट, मीन बाय आप इंडियन है तो बेसिकली, अ, इंडियन ओरिजिन का जो आपके पास सर्टिफिकेट है वो होना जरूरी है। इसके अलावा फिजिकली आपका अगर हैंडीकैप्ड है या डिसेबिलिटी है तो उसका सर्टिफिकेट होना आपके पास एप्लीकेबल होगा। और ध्यान दीजिएगा ये पीडीएफ फॉर्मेट में होना जरूरी है। किस चीज में? पीडीएफ फॉर्मेट में होना जरूरी होगा। अ, अरे सारी चीजों का, अ, सर प्लीज रिप्लाई, इसमें permanent and current address proof मांगा है तो कोई बाहर रह के पढ़ रहा है वही एग्जाम देना चाहता है, वो कैसे करंट एड्रेस प्रूफ देगा? जैसे कि कोटा घर का तो समझ आ रहा है। अरे देखिए मैंने आपको अभी बताया, आपको कोई अलग से प्रूफ देने की जरूरत नहीं है। देखिए वहां पर एक स्पेसिफिकली मेंशन किया गया था। देखिए जैसे मान लीजिए आपका पुश्तैनी घर जो वो कहीं और है और आपके मम्मी पापा आज की डेट में किसी और जगह आकर काम करते हैं और अब वहीं रहते हैं, तो वो आपका प्रेजेंट एड्रेस हुआ। लेकिन परमानेंट एड्रेस तो जहां के मदर फादर एक्चुअली में हैं वहां का बेसिकली परमानेंट हुआ। लेकिन मान लीजिए अगर मैं ये मेंशन कर दूं कि जहां पर मैं अभी रह रहा हूं वही मेरा परमानेंट और बेसिकली प्रेजेंट एड्रेस है, तो आपको अलग-अलग एड्रेसेस देने की जरूरत ही नहीं है। देखिए डायलेमा रहता है बच्चे के दिमाग में। मेरा हमेशा मानना है कि आप एक ही एड्रेस को प्रेजेंट और एक ही एड्रेस को परमानेंट बताइए, कोई दिक्कत ही नहीं होगी। समझ आ रही है मेरी बात? एक्सप्लोर फीलिंग समझ आ रहा है ना? देखिए अरे बहुत सिंपल सी चीज है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बने रहिए। मैं सारी चीजें, अरे लाइक, अरे क्या करते हो यार, लाइक नहीं दे सकते हो, सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हो, अरे शेयर नहीं कर सकते हो। देखिए सारी इंफॉर्मेशन आपके सामने ही तो बढ़ रहा हूं मैं। चलिए एक और चीज को देख लेते हैं और भी जो इंपॉर्टेंट है। याद करिए मैंने थोड़ी देर पहले कहा था जो आपके फोटोग्राफ है, फिंगर और थंब का इंप्रेशन है, वो जेपीजी फॉर्मेट में होगा, जबकि आपके पास जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है, सिटीजनशिप का जो सर्टिफिकेट है, फिजिकली आपके पास डिसेबिलिटी का जो आपके पास सर्टिफिकेट है, वो पीडीएफ फॉर्मेट में ही होना जरूरी है। वहां पर आपके पास जेपीजी फॉर्मेट नहीं चलेगा, ये क्लियरली याद होना चाहिए। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहां पर क्या लिखता है, the size of the scanned photograph, ध्यान दीजिए size of the scanned passport photograph should be between 10 KB to 200 KB।
ध्यान दिए, स्पेसिफिकली मेंशन किया है NTA ने कि आपके पास 100 केबी से लेकर 200 केबी के बीच में ही आपके पास बेसिकली जो आपका पासपोर्ट फोटोग्राफ का साइज है वही होना चाहिए। अगर मान लीजिए एक एमबी हो गया, टू एमबी हो गया, थ्री एमबी हो गया, वो लोड ही नहीं होगा साइट के ऊपर। ये ध्यान करके चलिएगा, लोडिंग तभी हो पाएगी जब 10 केबी से लेकर 200 केबी के ऊपर आपके पास बेसिकली स्पेसिफिकली वो फोटोग्राफ का साइज हो। अगर देखिए आप जो बेसिकली कहीं जाएंगे ना, मान लीजिए कहीं फोटोग्राफ खिंचाने जाएंगे तो वहां स्पेसिफिकली मेंशन कर दीजिएगा कि एडिट कर कर बेसिकली जो फोटोग्राफ का साइज है वो आपके पास बेसिकली 10 केबी टू 200 केबी के बीच में ही रहना चाहिए। समझ आ रहा है जी ये वाली चीज? किसी को नहीं समझ आई हो तो फिर से पूछ सकता है। सर अलग स्टेट में एग्जाम देना है जैसे राजस्थान, अरे मैं फिर कह रहा हूं, आप स्पेसिफिकली आपकी अगर इच्छा है कि प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस को सेम रखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जितनी भी आपके पास अगर मान लीजिए कोई भी NTA के द्वारा कोई भी अगर आपके पास ये मान लीजिए कि फिजिकल फॉर्म में कोई भी चीज घर पे भेजनी होगी तो आपके परमानेंट एड्रेस पर पहुंच जाएगी, प्रेजेंट पे नहीं भी पहुंची तो, तो परमानेंट के ऊपर कोई ना कोई तो अवेलेबल होगा, आपके गार्डियन, आपके पेरेंट्स, कोई ना कोई रिश्तेदार अवेलेबल होगा, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको, तो उसकी चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अच्छा मैं एक बात मेंशन करना भूल गया, वन शॉट जो सीरीज है हमारी Biology की वो लगातार चल रही है और इसके बाद भी लगातार चलती रहेगी, तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपके पास इसके बाद में हम थोड़े ही दिनों में वन टू वन वीक के अंदर ही कोशिश ये है कि हम आपके जो बेसिकली फास्टेस्ट पैटर्न वहां पर बेसिकली हम आपके साथ में एमसीक्यूज को सॉल्व कर रहे होंगे। और हमारी ये कोशिश है कि डे टू डे बेसिस के ऊपर अब आपको वो वीडियोस देना शुरू करेंगे जहां पर चार नंबर के लिए हम बेसिकली पढ़ रहे होंगे चार मिनट में। ध्यान दीजिएगा, चार नंबर के जो बेसिकली क्वेश्चन है उसके कॉन्सेप्ट जो होंगे वो चार मिनट में हम आपके साथ रिवाइज कर रहे होंगे, तो उसके अलग से वीडियोस आप तक पहुंचना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा, हमने अभी स्पेसिफिकली मेंशन किया कि सिंगल शॉट जो है वो Biology के आपको यहां पर अवेलेबल हो रहे होंगे। इसके अलावा देखिए हमारा जो बेसिकली Chemistry के सिंगल शॉट्स है वो भी आपको अवेलेबल कराए जाने हैं। और इसके बाद में एक स्पेसिफिकली मेंशन करना चाहूंगा, Physics के सिंगल शॉट्स भी आपको मिलना शुरू हो जाएंगे, वो हमने पूरी तरह से तैयारी कर ली है। चैनल सब्सक्राइब करना बस इंपॉर्टेंट रहेगा कि आपकी वहां तक बेसिकली इंफॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन के थ्रू पहुंचती रही। चैनल सब्सक्राइब करना पक्का से मत भूलना। और बेसिकली आपके यहाँ लाइक्स जो है वो बढ़ते रहने चाहिए। देखिए बहुत सारे लोग देख रहे हैं, लाइक्स नहीं करते, पता नहीं क्यों, कर दीजिए, क्या दिक्कत है। चलिए उसके बाद देखिए एक और इंपॉर्टेंट थिंग, जो आपके पास स्कैंड पास पोस्ट कार्ड फोटोग्राफ होगा आपका, उसका साइज देखिए स्पेसिफिकली यहां पर मेंशन किया है।
वो मेंशन कर रखा है आपके पास फोर मल्टीप्लाई सिक्स, ठीक है जी। और आपके पास उसका साइज जो है वो स्पेसिफिकली आपके पास 10 केबी से लेकर 200 केबी ही होना चाहिए। ये चीज ध्यान करके चलिएगा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसके बारे में भी आपके पास ध्यान देना जरूरी है। इसके अलावा the size of the scanned signature should be between 4 KB to 300 KB, ये भी ध्यान रखकर चलिएगा, ये भी आपके पास ज्यादा नहीं होना चाहिए, ये क्लियरली मेंशन होना चाहिए वहां पर। Clear? Sir I don't have EWS form, क्या सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म इस साल भी रिलीज होगा? Please tell, thanks for all the hard work. देखिए अभी तक ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन NTA के द्वारा नहीं दी गई है कि सेल्फ डिक्लेरेशन अगर आप करेंगे तो वो फॉर्म वैलिड होगा। अभी तक ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो मैं आपको डायरेक्टली नहीं कहूंगा। हाँ, साथ में पढ़ रहा हूं आपके सामने, जितना मैंने भी पहले पढ़ा, मुझे वहां पर ऐसी कोई मेंशनिंग तो नहीं मिली है कि सेल्फ डिक्लेरेशन जो है वो इस साल भी अभी आपके पास रिलीज होगा या नहीं होगा। यहाँ स्पेसिफिकली ऐसी कोई चीज मेंशन नहीं की गई है, क्योंकि आपके पास देखिए ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट है वो स्पेसिफिकली आपकी जो अथॉरिटीज होती हैं उसी के द्वारा रिलीज होता है, रेवेन्यू जो रिकॉर्ड्स होते हैं उनको देखकर ही कहीं ना कहीं आपको मिलता है। तो यहां पर देखिएगा अभी मेंशन नहीं किया है, यहां पर हो सकता है फर्दर कोई अपडेट आ जाए NTA के द्वारा, तो वहां पर हो सकता है कि आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाए कि आपकी सेल्फ डिक्लेरेशन भी मान ली जाएगी। क्लियर? पर अभी देखिएगा यहां पर ध्यान दीजिएगा, जो आपके पास सिग्नेचर है उसका जो बेसिकली स्कैन्ड वर्जन है उसका जो साइज है वो 4 KB to 300 KB के बीच में ही रहना चाहिए। क्लियर? उसके बाद देखिएगा the size of the scanned and left and right hand finger and thumb impression as per the template provided in the appendix, this particularly इस अपेंडिक्स के अंदर आपको ध्यान होना चाहिए उसका जो साइज है वो 10 केबी से लेकर 200 केबी के बीच में ही रहेगा। आपकी कोशिश यही होनी चाहिए जहां पर भी आपको बेसिकली फोटोग्राफ्स लेने हैं उन फोटोग्राफ का जो साइज है वो 10 केबी से 200 केबी के बीच में ही रहना चाहिए। अब ये भी क्लियर हो गया जी। उसके बाद देखिएगा the size of the scanned copy of the category certificate, चाहे वो एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, should be in PDF format. ध्यान दीजिएगा ये जेपीजी नहीं चलेगा, फोटोग्राफ नहीं चलेगा, पीडीएफ फॉर्मेट होना चाहिए। 50 केबी टू 300 केबी के बीच में ही होना चाहिए। ये भी स्पेसिफिक देख लीजिएगा, ये पीडीएफ है और ये बेसिकली 50 केबी से 300 के। नोट कर लीजिए, कॉपी में लिख लीजिए, क्योंकि देखिए फॉर्म पूरा पढ़ना आपके शायद बस का नहीं होगा। जितनी चीजें मैं मेंशन कर रहा हूं उसको पढ़ लो एक बार और सुन लो अच्छे से, क्योंकि ये बाद में आपको कहीं नहीं मिल पाएंगी और मुश्किल। देखिए बार बार इतना समय भी नहीं है ना आप लोगों के पास कि आप फिर से आएंगे, फिर मेरे वीडियो को देखेंगे या किसी की वीडियो को देखेंगे। अभी देख लो, अभी लिख लो, कहानी खत्म। क्लियर? अब चलिएगा एक और चीज, the size of the scanned copy of the physically handicapped certificate should be between 50 KB से लेकर 300 केबी के बीच में होना चाहिए, ये ध्यान करके चलिएगा। उसके बाद the size of the scanned copy of the class 10th pass certificate, higher secondary जो आपके पास है उसका जो बेसिकली सर्टिफिकेट है उसका साइज आपको यहां पर लिखा गया है 50 केबी से लेकर 300 केबी के बीच में ही होना चाहिए। क्लियर है जी?
उसके बाद देखो, the size of the scanned copy of the citizenship certificate, embassy certificate or any other documentary proof of the citizenship certificate should be between 50 KB to 300 KB। इसके बीच ही होना चाहिए, ये भी हमें ध्यान होना चाहिए। अब ध्यान दीजिए, यहाँ बहुत कुछ चीजें मेंशन की गई हैं। सिटीजनशिप सर्टिफिकेट, एम्बेसी सर्टिफिकेट, अगर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं तो एम्बेसी सर्टिफिकेट का होना आपके लिए अनिवार्य होगा, ये चीज ध्यान कर कर चलिएगा। क्लियर। उसके बाद देखिए, the size of the address proof of the present address and a permanent address should be between 50 KB to 300 KB, ये भी मेंशन। फिर से ध्यान दीजिएगा, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही कहा था कि आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि प्रेजेंट और जो आपके पास परमानेंट एड्रेस है वो बिल्कुल सिमिलर हो, वहां पर आपको अलग से मेंशन नहीं करना है, एक ही एड्रेस जहां पर आपके गार्डियंस रहते हो वहां का एड्रेस छोड़ दीजिए। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। देखिए बहुत एफर्ट के साथ में कल हम आप ही लोग ऐसे थे जिन्होंने हमें कहा था कि सर ये जो थंबनेल बनाया ना सारा गलत है, कोई नहीं आएगा कल NEET का आपके पास बेसिकली फॉर्म भरने के लिए। आया कि नहीं आया? 6 मार्च 2023 है आज, कल 5 मार्च 2023 थी। 5 मार्च 2023 को हमने एक वीडियो शूट किया था, वीडियो आपको डालकर भी दिया था, वहां लिखा भी था कि NEET का फॉर्म कल आएगा, NEET का फॉर्म कल आएगा। थंबनेल्स को चेक कर लीजिए, वहां पर मिल जाएगा आपको, कोई झूठ नहीं कहा था हमने। हाँ, वो आपकी अपनी इच्छा है, आपको लगा हो तो हो सकता है। बहुत सारे लोगों ने तो बहुत सारे गंदे कमेंट भी किए थे, आज ही अच्छे कमेंट कर दो, बोल दो ना सर आज आप सच्चे थे, बोल नहीं सकते हो क्या अब? अब उस समय तो सारे बोल रहे थे सर आप तो सबसे बुरे हो, आज नहीं कोई बोल रहा है कि सर आप अच्छे हो। ना तो किसी को लाइक का बटन प्रेस करने आ रहा है, ना तो किसी को यहां पर सब्सक्राइब का बटन प्रेस करने आ रहा है, ना तो कोई शेयर करने के लिए तैयार है। अरे अब क्यों नहीं हो, कर दो। गुस्सा आ रहा है, मेरे को भी आ रहा है, मेरे को अंदर से ना बहुत, कल तो मुझे बहुत गुस्सा आया था भाई, इतना गुस्सा आया था ना, मन तो कर रहा था सारे कैमरा फोड़ दूं, स्क्रीन तोड़ दूं, क्योंकि मुझे मालूम था मैं तो सच बोल रहा हूं। मेरे पास NTA के ऑफिशियल जो थे उन्होंने जानकारी पूरी प्रोवाइड की थी, डायरेक्ट प्रोवाइड की थी, लेकिन फिर भी क्या करें, मानते नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, कोई इश्यू नहीं है, पर इतना तो काम कर ही सकते हो। चलिए और एक और इंपॉर्टेंट यहां पर नोट लिखा गया है, उसको जरा एक बार देख लेते हैं, क्योंकि ऐसी ऐसी चीजें तो आपको यहीं पर मिलेंगी। देखिए नोट क्या लिखा है, the candidate has to upload only his or own photograph, signature, left and right hand, finger and thumb impression and certificate as mentioned above and not of anybody else. ऐसा मत कर देना ना कि चीटिंग करने के चक्कर में पता लगा आपने कहीं ना कहीं किसी दूसरे के सिग्नेचर ही अपलोड कर दिए। अब देखिए कई बार ऐसा होता है, मान लीजिए आपने बेसिकली आपके मम्मी पापा ने या आपके भाई बहन ने आपके फॉर्म भरना शुरू किए, ठीक है, और घर में दो बच्चे हैं, दोनों के बेसिकली फॉर्म भरने हैं। पता लगा कि आपके पास में मान लीजिए ए आपके पास स्टूडेंट है वह और उसी घर में बी स्टूडेंट भी है, तो बी स्टूडेंट के जो फोटोग्राफ्स हैं या बेसिकली जो सिग्नेचर्स हैं वो ए वाले में अपलोड हो गए और ए वाले में बी में अपलोड हो गए। देखिए ऐसी कोई गलती मत कर दीजिए ना, क्योंकि वहां पर ना दिक्कतें बहुत प्रोड्यूस हो जाएंगी, बाद में करेक्शन का आपको समय नहीं मिलेगा, क्योंकि जो एक बार अपलोड हो गया वो हो गया। सब्सक्राइब कर लो भाई, ठीक है, क्योंकि देखिए मैंने पहले कह दिया वन शॉट वीडियोस यहां पर शूट कर रहे हैं हम, आपके लिए कर रहे हैं यार। मेरे को देखो क्या है, मैंने बीइंग अ डॉक्टर मेरे पास अपना क्लिनिक है, मैं अपना काम कर रहा हूं आप लोगों के लिए। कोई देखिए जो मेरे साथ दिक्कतें आई थी ना मेरे समय में, मैं नहीं चाहता आपको उन दिक्कतों को फेस करना पड़े। आप देख कर तो जाइए एक बार, मेरे वन शॉट जो मैंने अभी तक अपलोड किए हैं एक बार देखिए तो सही उनको। अगर आपको लगे ना बहुत बुरे हैं, आप वहां पे ना भर भर के कमेंट लिखना कि सर आपको नहीं पढ़ाने आता है, आप महा बेकार टीचर हैं, हम इससे बढ़िया टीचर से पढ़ते हैं। पर एक बार ट्राई करने में क्या हर्ज है, सब्सक्राइब करने में क्या हर्ज है, लाइक करने में क्या हर्ज है, दूसरे का शेयर करने में क्या। देखो शेयर ये भी कर देना, बहुत बेकार टीचर है, मैं थोड़ी मना कर रहा हूं, क्योंकि कल जब मैंने वीडियो बनाया था और मैंने ये कहा था कि फॉर्म आ जाएगा, तो भैया तब भी तो शेयर किया था आप लोगों ने, तो आज क्या दिक्कत है, आज कर नहीं सकते शेयर, कर दो यार, कोई दिक्कत नहीं। चलो एक और चीज के बारे में ध्यान देते हैं यहां पर, ठीक है। अब देखिएगा <coughs> करेक्शंस आपको करने का मौका नहीं मिलेगा, याद कर लीजिए। अगर आपने इनमें से कोई भी गलती की है, जो मैंने आपको बताया कि फोटोग्राफ आपका अपना होना चाहिए, सिग्नेचर अपना होना चाहिए, लेफ्ट एंड राइट हैंड के जो आपके पास फिंगर्स हैं और आपके पास जो थंब इंप्रेशन है वो आपका अपना होना चाहिए, गलती से भी ओवरलैप ना हो जाए, <coughs> नहीं तो दिक्कतें हो जाएंगी। क्लियर है जी, ये चीज मेंशन करके चलना है क्योंकि उसको बेसिकली आप फ्यूचर में करेक्ट नहीं कर पाएंगे। देखिएगा, in case it is found at any time in the future that the candidate has used, uploaded the photograph, left and right hand fingers and thumb impressions, signature, certificate or someone else in his or her application, admit card, or he or she has tampered his or her admit card, result or scorecard, these act of candidate shall be treated under unfair means, that is UFM practices, and action taken as detailed under the provision of the information bulletin related to unfair mean practices. ध्यान दीजिएगा, इस साल भी ऐसे बहुत सारे केसेस हुए जहां पर बच्चों ने अपने स्कोर कार्ड्स को आपके पास किसी ना किसी तरीके से मॉडिफाई कर लिया, एडिट कर लिया, उनको सीट्स तक मिल गई थी आपके पास कहीं ना कहीं मेडिकल कॉलेजेस में, बाद में जाकर उनके बारे में पता लगा। आज की डेट में वो बच्चे जेल के चक्कर काट रहे हैं, बेल्स के ऊपर बाहर आते हैं कुछ दिनों के लिए, और देखिए यहाँ पर माँ बाप को भी तक पता नहीं था कि एग्जैक्टली बच्चे के वो नंबर नहीं है, बच्चे की वो एडमिशन भी करा गए, मेडिकल कॉलेज भी बच्चा पहुँच गया, अथॉरिटी को बाद में पता लगा कि आपके पास ये सारी इंफॉर्मेशन गलत है जो बच्चे ने भरी। तो ऐसी गलती नहीं करनी है, क्योंकि ऐसी गलतियाँ नासूर होती हैं, ऐसे जख्म कभी नहीं भर पाएँगे आप। और एक बार जो दाग धब्बा लग गया ना आपकी इमेज के ऊपर, उसको कोई नहीं धो पाएगा। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, बच्चे बहुत सारे नए आ रहे हैं, इतने सारे बच्चे देख रहे हैं, लाइक्स तो बनते हैं यार। मैंने बहुत एफर्ट किया था कल, मुझे मालूम था, मुझे पक्का मालूम था आज आनी है NEET की एप्लीकेशन, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने अनसब्सक्राइब कर दिया मुझे, बहुत सारे बच्चों ने अनलाइक कर दी वो वीडियो। अरे आज तो कर सकते हो सब्सक्राइब, आज तो लाइक बनता है, आज तो आपको वन शॉट्स की जरूरत है, आज तो आपको बेसिकली एमसीक्यू सीरीज की भी जरूरत है, मेरे जैसे मेंटर्स की भी जरूरत है। पिछले 11-12 साल हो गए मुझे यही चीज करते हुए, तो मुझे मालूम नहीं होगा क्या कि क्वेश्चन कहां से आना है, मुझे नहीं मालूम होगा कि थ्योरी का कौन सा एस्पेक्ट होगा जहां से वो चीज पूछी जाती है। मैं जब डॉक्टर बना था, और आज के बेसिकली जो आप बच्चे हैं जो डॉक्टर अभी बनने वाले हैं, भैया दिक्कत सिर्फ इतनी सी थी कि पहले syllabus बहुत ज्यादा था, आज syllabus कम हो गया है। लेकिन आपको syllabus कम होने पर भी उसमें से क्या चीज पढ़नी है और नहीं पढ़नी है, क्या उसमें कोई चेंज होगा? हमारे समय में भी तो यही था कि इतनी सारी बुकलेट्स थी, सब में से आपके पास बहुत सारी चीजें पूछी जाती। स्मार्ट स्टडीज आपके पास इफेक्टिव होती है। स्मार्ट स्टडी करना मैं बताऊँगा ना वन शॉट्स के अंदर, आपके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, क्वेश्चंस के आंसर्स भी मिलेंगे, देखना जरूरी है, सब्सक्राइब करना जरूरी है। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो और लाइक करना बिल्कुल मत भूलो। अब चलिए फी पेमेंट्स के बारे में देखिएगा, आपके पास क्या चीजें लिखी गई हैं। अगर आपका स्टेप वन और स्टेप टू अगर कंप्लीट हो गया हो तो आपको basically net banking, credit card, debit card और यूपीआई, इन माध्यम से पेमेंट करने के लिए आपके पास अथॉरिटी NTA ने प्रोवाइड कर दी है। अब देखिएगा एक चीज ध्यान करके चलिएगा, मैंने पिछले वीडियो में भी ये चीज कही थी कि आपके पास होता क्या है कि फॉर्म जो है मान लीजिए किसी ए सब्जेक्ट ने भरा और वहाँ पर जो पेमेंट है वो किसी बी सी डी किसी और सब्जेक्ट के क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग या यूपीआई से कर दी जाती है। वहाँ देखिए क्या दिक्कत होती है, सबसे बड़ी क्या दिक्कत होती है स्पेसिफिकली, वहाँ यह दिक्कत आपको देखने को मिलेगी कि अगर मान लीजिए कभी आपकी वो पेमेंट जो है वो नहीं रीच हो पाई NTA तक और आपके खाते से पैसा कट गया होता है, तो कई बार वो पैसा रिकवर ही नहीं होता है। क्योंकि देखिए आपने फॉर्म भरा, आपके basically credit card, debit card, internet banking, UPI तो यूज ही नहीं हुई थी। और जब आप बेसिकली कहीं ना कहीं किसी बैंक के पास जाओगे और आप ये कहोगे कि मैंने फॉर्म भरा था, वहाँ पर आप दिखाओगे कि बेसिकली ये देखो ये पैसा कटा है, पैसा तो किसी और के खाते से कटा होगा, तो वहाँ पर आप जस्टिफिकेशन नहीं दे पाएँगे और NTA को कहेंगे कि बेसिकली आपके खाते से कट गया, आप तक पहुँच गया, और वो मना कर दे तो आपके पास।
कोई अथॉरिटी ही नहीं है, आप चीज समझाओगे कैसे वहां पर कि आपके स्पेसिफिक खाते से पैसा कटा है। तो कोशिश करिएगा क्रेडिट कार्ड हो चाहे डेबिट कार्ड हो, इंटरनेट बैंकिंग हो चाहे यूपीआई हो, जिससे भी आप बेसिकली यहां पर पेमेंट्स करें वो आप ही के आपके पास क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग या यूपीआई से होनी चाहिए। ध्यान करके चलिएगा, क्लियर। अरे चैनल सब्सक्राइब करना तो मत भूलो यार, इतना तो कर दो, अब लाइक तो कर दो। कल डिसलाइक किया था, आज तो कर सकते हो ना लाइक। कल भी तो आए थे मुझे बुरा भला बोलने के लिए, मैंने थोड़ी आपको कुछ बोला, क्लियर। तो ये चीज ध्यान करके चलिएगा। अब देखिए, मैंने कहा था पहले भी कि जो बेसिकली आपके पास जो बेसिकली इस फॉर्म को भरने के जो आपके चार्जेस होंगे वो आपके पास स्पेसिफिकली मेंशन किए थे, वो मैंने आपको पढ़कर बता दिए थे। इसके अलावा उसके ऊपर जीएसटी चार्ज किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखकर कर चलना है। इसके अलावा अलग से जो आपके गेटवेज आप यूज कर रहे होंगे उसके अलग से चार्जेस रहेंगे, वो एक दो रुपए, तीन रुपए, दस रुपए तक हो सकते हैं, मैक्सिमम तीस रुपए तक जाता है, इससे ज्यादा नहीं होगा, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है वहां पर। क्लियर है जी। इसके अलावा देखिएगा आपको बेसिकली यहां पर क्या लिखा गया, the confirmation page of the online application form will be generated only after the successful payment by the candidate. In case the confirmation page is not generated after the payment of the fee, then the candidate may have to approach the concerned bank payment gateway in the helpline number, email given in the information bulletin for ensuring the successful payment or for obtaining the refund of duplicate multiple payment. ध्यान दो, मैंने थोड़ी देर पहले कहा था ये चीज, ये बहुत बार होता है कि NTA की साइट डाउन रहती है, सर्वर्स डाउन रहते हैं और वहां पर पेमेंट हो गई होती है, आपके पास बेसिकली वो इंफॉर्मेशन ही नहीं आ पाती है, पहुंच नहीं पाती है कि आपका जो बेसिकली पेमेंट है वो NTA को रिसीव हुआ या नहीं हुआ। बच्चे बार-बार पेमेंट करते रहते हैं, बार-बार पैसा कटता रहता है, रिकवरी मैक्सिमम टाइम पर नहीं होती है। तो इस चीज को ध्यान दे लीजिए कि ऐसा नहीं होना चाहिए। क्लियर? क्योंकि देखिए रिकवरी NTA ने नहीं प्रोवाइड करनी है, रिकवरी आपका कंसर्न्ड जो बैंक होगा वही प्रोवाइड कर कर देगा। चलो जी, ये भी हो गया। उसके बाद देखो, download, save and print the copy of the confirmation page of the application form which would be downloadable only after the successful remit of the fee for the future reference. ध्यान दीजिएगा, एप्लीकेशन जो फॉर्म आप सबमिट करने वाले होंगे उसका आपको बेसिकली डाउनलोड करना अनिवार्य होगा, अपने पास प्रिजर्व कर कर रखिए, ये चीज ध्यान कर कर चलिएगा। हाँ जी, Dikshit Kumar sir, government aided private college mean, अरे ध्यान दीजिए सिंपल है, एडेड का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट के द्वारा कुछ कॉलेजेस को फंड दिए जाते हैं, वो होते प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस ही हैं, लेकिन वहां पर गवर्नमेंट का कुछ शेयर रहता है, ठीक है। मैक्सिमम आपके पास प्राइवेट अथॉरिटी होगी जो उस कॉलेज को रन कर रही होती है, लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ आपके पास फंडिंग उसको कर रखी होती है कि वो उसका संचालन अच्छे से कर सके, इसीलिए उनको गवर्नमेंट एडेड आपके पास प्राइवेट कॉलेजेस कहा जाता है। ये थोड़ा ध्यान देकर चलिएगा, क्लियर। आज चलो एक और देख लेते हैं।
All three steps can be done together or at a separate timing. The submission of the application of a candidate could be considered successful and his or her candidature would be confirmed only on the successful transaction receipt of the prescribed application fee from him or her. देखिए, जब शुरुआत में आया था तो मैंने आपको यह कहा था कि सिस्टम जनरेटेड एप्लीकेशन नंबर आपको मिलेगा, उसको नोट डाउन करना, प्रिजर्व रखना जरूरी होगा। पासवर्ड आप खुद ब खुद सेट कर सकते हैं और जितनी बार आप बेसिकली उसके थ्रू लॉगिन करना चाहें वो लॉगिन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। आपको जब तक फॉर्म को सबमिट नहीं करेंगे, जितनी बार आप एडिट करना चाहेंगे आप कर सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। जितने बच्चे आए हैं वो इस चीज को इंश्योर करिए। क्लियर? उसके बाद देखिएगा आपके पास क्या लिखता है, Candidate shall ensure that the information entered by them in their online application form is correct. All candidate must ensure that they have provided the correct email address and mobile number. मेरे वीडियो पिछले वाला भी देख लेना, मैंने वहां स्पेसिफिकली मेंशन किया था कि पहला ही नंबर के ऊपर कि मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपके पास कंफर्मेटरी होना जरूरी होगा, क्योंकि उसके बिना काम नहीं बनेगा। When candidate register, they have to enter the OTP registered at their registered mobile number, and before submitting the fees, they have to enter OTP received at their registered email address. अब यहां पर ध्यान दो क्या चीज लिखी गई है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जब आप बेसिकली रजिस्टर करने के लिए जाएंगे तो रजिस्टर करने पर आपका ओटीपी जो है वो रजिस्टर्ड नंबर पर मिलेगा, लेकिन जब आप फी को बेसिकली पे करने के लिए जाएंगे जो ओटीपी है वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पर आएगी। इसीलिए मैं आपको बार-बार कह रहा था पिछले वीडियो में भी कि आपका मोबाइल नंबर और आपका जो ईमेल एड्रेस है दोनों का आज की डेट में वैलिडेटेड, वेरीफाइड, यूजफुल होना जरूरी होगा। ऐसा कोई भी मोबाइल नंबर, ऐसा कोई भी ईमेल एड्रेस वहां पर मेंशन ना करिएगा जिसकी वजह से आपको दिक्कतें का सामना करना पड़े। ये चीज ध्यान करके चलिएगा। अब इसके बाद देखिए क्या लिखता है, a copy of a confirmation page. ध्यान दीजिए, ये मेंशन कर रहा हूं मैं स्पेसिफिकली, यहां पर लिखा भी गया है, a copy of a confirmation page, scanned OMR and scorecard of the NEET undergraduation 2023 will be sent to the registered email address of the candidate. ऐसा ना हो कि जिस दिन आप फॉर्म आपको सबमिट करने के लिए जाएं उस दिन आपने एक कोई ईमेल एड्रेस बना लिया, बाद में वो ईमेल एड्रेस ही भूल जाए आपको। दिक्कत है? क्यों दिक्कत है? क्योंकि आपके पास जो कंफर्मेशन होगा उसकी कॉपी, स्कैन जो आपके पास ओएमआर होगी उसकी कॉपी, जो स्कोर कार्ड होगा वो आपको उसी ईमेल वैलिडेटेड पर मिलेगा। भूल गए तो कबाड़ा हो जाएगा पूरा का पूरा। तो ये चीज ध्यान करके चलिए। उसके बाद देखिए, information provided by the candidate in the respected online application form like as the name of the candidate, contact detail, address detail, category, physically handicap status, educational qualification detail, date of birth, choice of examine cities and will be treated as final. Any request, ध्यान दीजिएगा, any request for such a change will not be considered by NTA in any circumstances. यहां ध्यान दीजिए फिर से, कैंडिडेट का नाम, उसके बाद में contact detail, address detail, category, physically handicap status, educational qualification detail, date of birth, choice of examination centre. आपने जो एक बार भर दिया वो भर दिया, दूसरी बार अगर आप NTA से रिक्वेस्ट भी करेंगे चेंज करने के लिए तो NTA आपको अथॉरिटी नहीं देगा उस चीज को चेंज करें। मुझे याद है कि 2020 था और कोरोना चल रहा था, तो बहुत सारे बच्चों के साथ ये दिक्कतें आई थी कि उन्होंने जो सेंटर ऑफ examination एक बार फिल कर दिया, कई जगह पर कोरोना हो गया, कई जगह पर कोई दिक्कतें और प्रोड्यूस हो गई, उन्होंने NTA से रिक्वेस्ट की थी कि हमारे सेंटर्स को चेंज किया जाए। आखिरी मोमेंट के ऊपर पांच दिन पहले ही NTA के द्वारा एक अपडेट दी गई थी कि जो बच्चा जो सेंटर आप चाहता है उस समय एक्सेप्शनल सिचुएशन मानी गई थी कोरोना, वहां पर आपके पास कहीं ना कहीं सेंटर उनको उसी जगह के अलॉट कर दिए गए थे जहां पर वो रहते थे। लेकिन अभी आपके पास ऐसी कोई दिक्कतें नहीं है, कोरोना जा चुका है। मेरे रील्स के अंदर, मेरे वीडियोस के अंदर मैंने मेंशन भी किया था कि कोई पोस्टपोनमेंट ऑफ exam नहीं होगी। सेवेंथ मई 2023 को ही exam होगा। हम सोचिए एक से डेढ़ महीना पहले जब पूरे यूट्यूब के ऊपर सारे लोग बकवास कर रहे थे कि पोस्टपोनमेंट होगी, हम एक वो व्यक्ति थे जिन्होंने कहा पोस्टपोनमेंट बिल्कुल नहीं होगी। बहुत ही गंदे कमेंट्स किए थे बच्चों ने, क्योंकि बच्चों को ऐसा लग रहा था कि पोस्टपोनमेंट तो हो जाएगी क्योंकि NTA के द्वारा फॉर्म रिलीज नहीं हो रहा। जब हम 5 मार्च 2023 पिछले दिन आए तब भी बच्चों ने भर भर कर गालियां लिखी। अरे अगर उस दिन गालियां लिख देते हो, उस दिन लोग जो हैं, आप जैसे बच्चे आते हैं जो हमारे को बुरा भला कहते हैं, हमें अनसब्सक्राइब कर देते हैं, अनलाइक करके जाते हैं, डिसलाइक करके जाते हैं। आज तो लाइक कर ही सकते हो, आज तो सब्सक्राइब कर ही सकते हो, आज तो उन बच्चों के साथ शेयर कर सकते हो ना कि जिनको हम सही इंफॉर्मेशन। अगर हम गलत होते तो आज मैं आपके सामने ना खड़ा होता, आज मैं ये NTA का फॉर्म आपके सामने ना होता। क्या आपको समझ नहीं आ रहा है कि कौन सही है और कौन गलत है? कितनी ही अकेडमीज हैं जो फेक इंफॉर्मेशन देती हैं।
हम उनमें से नहीं हैं, हम बिल्कुल अलग हैं। Ekdantam NEET का प्लेटफॉर्म हमने स्पेसिफिकली इसीलिए बनाया क्योंकि हमें मालूम था रिवॉल्यूशन के नाम के ऊपर, मोटिवेशन के नाम के ऊपर लोगों को, आपके पास बच्चों को कहीं ना कहीं इस तरह से मोटिवेट कर लिया जाता है कि कोर्सेज परचेज कर लीजिए कम दामों के ऊपर, बाद में वो क्वालिटीज नहीं मिलती हैं, बाद में वो फेकपन आते हैं, बाद में बच्चा अपनी डाउट्स लेकर आता है, वो डाउट्स रिजॉल्व नहीं होते हैं, बाद में बच्चे के साथ बहुत दिक्कतें हो रही होती हैं जहां वो रहता है, लेकिन किसी को कोई कंसर्न नहीं होता है। Ekdantam NEET आपके पास इसी चीज का सॉल्यूशन है। हम यहां कोर्सेज बेचने नहीं आए हैं, आपका मन हो तो खरीदिए। हमारे जो प्राइस सेगमेंट है वो नॉर्मल प्राइस सेगमेंट है ही नहीं है, क्योंकि हमें क्वालिटी आपके पास कहीं ना कहीं बच्चे को देनी है। हम क्वांटिटी और कोर्सेज को रिकॉर्डेड फॉर्मेट में 2000, 3000, 4000, 5000 में सेल करने वाले लोग नहीं हैं, क्योंकि हमें सेल नहीं लगानी है। यहां पर कोई कपड़ा विक्रेता नहीं है हम लोग, हम यहां पर कोई बेसिकली बुक्स को बेचने वाले नहीं है, हम यहां पर लिपस्टिक बेचने वाले नहीं है, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स को बेच, हम एजुकेशन को सेल भी नहीं कर रहे हैं। हम आपको बनाने वाले हैं एग्जैक्टली जैसा आप चाहते हैं। अगर आपकी भी इच्छा है कि डॉक्टर बनना है तो 2024 NEET का बुनियाद बैच हमारे पास में हमने लॉन्च कर दिया है और उसकी अर्ली बर्ड ऑफर जो अभी चल रही है, प्राइसेस उसके ज्यादा हाइक होंगे जितने अभी हैं अभी हैं, क्योंकि हमारा मानना है जिसको क्वालिटी लेनी है वो पैसे के ऊपर बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं करता है। सर जिसका 2006 डेट ऑफ बर्थ है क्या वो दे सकता है पेपर? चलिए अभी देखेंगे, आपके सामने साथ साथ मैं देखने वाला हूं। चलिएगा, ये क्लियर हो गया जी, इतनी सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। चलो जी आगे देख लेते हैं। चलो ये तो सारी चीजें ना बहुत कॉमन है, ये मैंने पहले भी मेंशन कर दी है, तो इसको मैं वापस मेंशन नहीं करूंगा क्योंकि ये सारी चीजें पहले से ही मेंशन है। ये मैंने आपको पहले बता दिया है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। हाँ, किसी को अगर ये देखना हो कि जो बेसिकली आपके पास वेबसाइट के ऊपर क्या-क्या डिटेल्स हैं, वो यहां पर जाइए W W W M O H F W dot govern dot in के ऊपर, यहां पर और भी अदर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी जो अभी आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है। जो मैं आपको समझाऊं बस वो आपकी रिक्वायरमेंट है, इसके अलावा और कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। पर ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको बोला है मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस के ऊपर पक्का ध्यान दीजिएगा, गड़बड़ें पक्की होती हैं। जो भी आपका नाम की स्पेलिंग है, मदर के नेम की स्पेलिंग है, फादर के नेम की स्पेलिंग है, बहुत सारे मैंने ऐसा देखा है कि बच्चों के जो टेंथ की मार्कशीट होती है, ट्वेल्थ की मार्कशीट होती है, डेट ऑफ बर्थ की सर्टिफिकेट्स होते हैं या अदर जो सर्टिफिकेट होते हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट नेम के स्पेलिंग्स हैं। ध्यान दीजिए, उसको आज ही करेक्ट कर लीजिएगा, उसके बाद फॉर्म्स को फिल करना शुरू करिएगा। क्लियर है जी? चलो जी, एक और चीज के बारे में मैं मेंशन यहां पर कर देता हूं।
NTA ने पहले बोल दिया, देखो यहां पर भी देखो मेंशन किया है, NTA will not entertain the corrections sent by candidate through post, fax, WhatsApp, email, by hand. कोई भी करेक्शन की रिक्वेस्ट को किसी भी फॉर्म में आपके पास नहीं मानेगा, ये चीज ध्यान कर कर चलना है। अब चलिए यहां पर इस पॉइंट को पढ़िए, ये एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर। देखिए, candidates are not allowed to carry instruments, geometry, pencil box, handbags, purse, any kind of paper or stationery or textual material, printed or written material, eatables, water, देखिए पानी तक नहीं ले जा सकते हैं, लूज और packed, mobile phone, earphone, microphone, pager, calculator, docupen, slide rules, log tables, camera, tape recorders, electronic watches with facilities of calculators, any metallic item or electronic gadgets, devices in the examination hall or room. ये बात ना गांठ बांध लो, कुछ नहीं ले जाना है। कुछ नहीं का मतलब कुछ नहीं लेकर जाएंगे, सादे कपड़ों में जाएंगे। एक बेसिकली आपके पास अपर होगा, एक लोअर होगा। इनर्स डालना चाहे तो डालिए, नहीं डालना चाहे तो नहीं डालिए, वो आपकी इच्छा रहेगी। लेकिन आपके पास कोशिश करिए ट्रैक सूट में ही चले जाओ, और वो भी लाइट कलर का होना चाहिए, आपको डार्क कलर का यूज नहीं करना है। ये चीज ध्यान करके चलिएगा। लेकिन ये पॉइंट आपको ध्यान होना चाहिए, किसी भी फॉर्म में आप बेसिकली घड़ी भी ले जाना चाहे नहीं लेकर जाएंगे, क्योंकि वो मेटल ऑब्जेक्ट आता है। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में कुछ भी चीजें होंगी, किसी भी चीज को आपके पास अलाउड नहीं है, पेन अलाउड नहीं, पेंसिल अलाउड नहीं है, पानी की बॉटल तक अलाउड नहीं की है, तो सोच लीजिए किसी भी चीज को अलाउड नहीं है। तो ये चीज ध्यान कर, कई बार ना क्या होता है, हमने इयरिंग डाले होते हैं, फीमेल ने इयरिंग होती है, नोज पिन होती है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट रहेगा घरों पर ही छोड़ाओ, लेकर ही नहीं जाने हैं, क्योंकि आपके पास यहां स्पेसिफिकली ऐसी कोई चीज मेंशन नहीं की है, लेकिन वहां पर एक वर्ड यूज किया गया होता है कि आपके पास में जो भी मेटालिक आइटम्स होंगी वो आपको यूज नहीं करने दी जाएंगी। तो बेसिकली आपके पास जो, अ, इयरिंग है उसके अंदर भी मेटल्स का यूज होता है, इसीलिए आपके पास उसको भी अंदर एग्जामिनेशन हॉल में नहीं ले जाने दिया जाएगा। इसलिए घरों पर छोड़कर आओ, कुछ नहीं करना है, घरों पर छोड़िए और मजे लीजिए, पेपर दीजिए अच्छे से। क्लियर है? चलो जी एक और चीज देख लेते हैं। यहां जो एक और मेंशन है उसको देखिए, क्या लिखा है, कैंडिडेट आर रिक्वेस्टेड, स्पेसिफिकली NTA ने रिक्वेस्ट किया है आपको, ऐसे तो कभी नहीं करते वो लोग, हम ही कर रहे हैं NTA को लगातार रिक्वेस्ट, निकाल दो पेपर, निकाल दो पेपर, कब निकलेगा कब निकलेगा, अब आ गया है। चलो, candidate are requested to retain a copy of the confirmation page Admit card, score card, confirmation page तक की आपको बेसिकली रिटेन करनी है कॉपी। एडमिट कार्ड तो है ही है, score card of the NEET under graduation 2023 as the same will not be available after 30 September 2023। अगर किसी कारणवश आपकी काउंसलिंग डिटेल डिले हो जाए तो भैया ऐसा है ना, 30 सितंबर के बाद में आप ये चीजें कभी भी NTA की साइट से डाउनलोड ही नहीं कर पाएंगे, तो वहां तो दिक्कत हो जाएगी अगर काउंसलिंग डिले हो गई। इसलिए बेटर है आपके पास उसका होना जरूरी होगा, क्योंकि जब आपकी एडमिशंस होती हैं तो वहां पर भी कई कॉलेजेस के अंदर इन पर्टिकुलर चीजों को मांगा जाता है। तो याद करके चलना, आपको ये चीज प्रिजर्व कर कर अपने पास रख लेनी है। चलो ये तो सारी चीजें सारी की सारी लिखी हुई हैं, हमें इसके बारे में कोई ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और चीजें देखते हैं जो इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में ध्यान देने की कोशिश करिएगा, क्योंकि वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। ये सारी चीजें आपके काम की नहीं है, जो आपके काम की है हम उसको मेंशन करते हैं आगे कहीं और। चलिएगा, चलो जी, ये इंपॉर्टेंट है एलिजिबिलिटी, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एलिजिबिलिटी पता होना जरूरी होगा, ठीक है। चलिएगा देखते हैं एलिजिबिलिटी क्या है, जरा वो ध्यान दीजिए। पहली एलिजिबिलिटी आपके पास देखिए यहां पर क्या लिखा गया है, eligibility of appearing in NEET under graduation as related regulation of NMC and DCI are as follows. पहली देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, he or she has completed 17 year of age at the time of admission or will complete the age on or before 31st December of the year of his or her admission to the first year of undergraduate medical course. देखिए सुनिए क्या कहानी है। कहानी ये है कि आपकी एज 17 साल कंप्लीट होना अनिवार्य है। अगर मान लीजिए मैं 2023 का exam अटेम्प्ट कर रहा हूं और मेरी एज अभी 16 वर्ष है, तो आपकी एज ध्यान दीजिएगा 31 दिसंबर 2023 के आपके आखिरी दिन को बेसिकली 17 साल होना अनिवार्य होगा। अगर आपकी एज साढ़े सोलह ही रह जाती है, 16 रह जाती है, तो आपकी एलिजिबिलिटी नहीं बनेगी। याद कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसके अंदर फंस जाते हैं, तो ये चीज ध्यान कर कर चलना अनिवार्य है।
डेट ऑफ बर्थ है सोलह दस दो हजार छह। अरे आप कैलकुलेट कर लीजिए एक बार आराम से, 2006 से बेसिकली आपके पास 14, 16, 7, हाँ जी बिल्कुल आपकी 31 December जो 2023 होगा वहां पर आपकी 17 साल उम्र हो चुकी होगी, तो आप एलिजिबल हैं, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है जी। समीर अंसारी जी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। शूटर पीयू, पीयू बी जी आपको भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जितेंद्र सिंह शेखावत, क्या रैशनलाइज syllabus के क्वेश्चन ओनली सेक्शन बी में आएंगे? देखिए ऐसा कोई मेंशन नहीं है अभी तक, और आपके सामने मैं चीजों को पढ़ रहा हूं, तो कोई टेंशन नहीं। देखो सब्सक्राइब कर दो यार, इतने लोग आते हैं ना देखने के लिए, मुझे समझ नहीं आता कि आप लोग जाते गए ना तो लाइक प्रेस करते हो ना सब्सक्राइब कर। कल तो बहुत आए थे, 5 तारीख को तो ऐसे भर भर कर लोग आए ना, मैं, मैं समझ नहीं पाया। क्लियर? पेज नंबर 14 पर 3.1, चलो कोई नहीं देख लेते हैं। पेज नंबर 14 पर 3.1 तो यहां मेंशन्ड नहीं नजर आ रहा है। अच्छा ये वाले की बात कर, अरे अरे कुछ नहीं, देखो बड़ा सिंपल है, क्या लिखता है देखो जरा ध्यान दो। NMC, that is National Medical Commission, has notified the syllabus of NEET undergraduation 2023. The question paper will be based on the given syllabus. वो अपेंडिक्स 3 में दे रखा है, उसको हम रीड डाउन जरूर करेंगे, टेंशन नहीं लेने की है। Which is available on the NMC website, that is www.nmc.org.in NEET oblique NEET UG. वहां पर बेसिकली आपके पास ये पर्टिकुलर जो syllabus है वो मेंशन आपको मिलेगा। Furthermore, to rationalize the decision of the reduction in the syllabus by various school education boards, the NTA has taken a decision to provide choice in the section B for each of the four subjects. ध्यान दीजिए, ये हर बार होता है, टेंशन नहीं लेने की है। हर बार आपके पास 180 जो क्वेश्चंस होंगे उसी के अकॉर्डिंगली आपकी स्कोरिंग जो है वो मार्क की जाएगी, आपको टेंशन नहीं लेनी है। 200 क्वेश्चन है पेपर के अंदर और सेक्शन बी के अंदर आपके पास ऑप्शंस मिलेंगी। और उसका मेन कारण क्या होता है कि जो सेक्शन बी है वो स्पेसिफिकली हर एक India के जो डिफरेंट आपके पास स्टेट्स हैं वहां के बोर्ड के syllabus के अकॉर्डिंगली वहां पर क्वेश्चन आपको फ्रेम करते हुए नजर आएंगे। तो ध्यान दीजिएगा, बेसिकली आपके पास वहां पर ऑप्शनल क्वेश्चन इसीलिए ही दिया जाता है कि हो सकता है मान लीजिए कि कोई एक टॉपिक है वो किसी एक बोर्ड में पढ़ाया जा रहा है, दूसरे में नहीं पढ़ाया जा रहा है, तो बच्चा उसके हिसाब से दूसरा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सके। क्या मेरी बात समझ आ रही है?
बीएससी नर्सिंग के लिए कितना स्कोर चाहिए? बाल कृष्ण कुमार जी देखिए ऐसा तो नहीं मेंशन होता ना कहीं पर कि कितना स्कोर चाहिए होता है, लेकिन ये जरूर है कि क्वालिफिकेशन मार्क्स जो भी NTA के किसी भी कैटेगरी के लिए डिफाइन होंगे आफ्टर दी पेपर, जब उसका रिजल्ट आ जाएगा तो उतने मार्क्स होना तो पक्का से अनिवार्य होगा अगर आपको बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेनी है, तो इतनी जरूर है। चलो जी कोई बात नहीं, आ, syllabus रिड्यूस नहीं हुआ है एंड सेम syllabus है जो लास्ट ईयर था। आ, निवेदिता जी ये तो पक्की बात है कि syllabus में कोई रिडक्शन नहीं हुई है, जो सेंट्रलाइज्ड syllabus है, सेंट्रलाइज्ड जो syllabus है वहां पर कोई भी रिडक्शन नहीं हुई है। लेकिन देखिएगा ना डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के अंदर आपके पास अकॉर्डिंग टू जो वहां की स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं वो रिडक्शन भी लाती रहती है, कुछ एडिशन भी लाती रहती हैं, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। सेक्शन बी के अंदर जो आपका पेपर का सेक्शन बी होगा, चाहे वो Biology के बॉटनी का हो, जूलॉजी का हो, चाहे Physics का हो, चाहे Chemistry का हो, वहां पर आपके पास ऑप्शनल चीजें अवेलेबल होंगी। डॉक्टर स्ट्रेंज जी आए हैं जी, तो डेट ऑफ बर्थ है दस ग्यारह दो हजार छह, क्या दे सकते हैं? कैलकुलेट कर लो जी। आ, आपकी उम्र जो है वो 31 दिसंबर 2023 को क्या होने वाली है? डॉक्टर स्ट्रेंज जी देख लो, अगर आपकी उम्र पूरी 17 साल हो जाएगी उस दिन तक तो आप बेसिकली उस exam में अपीयर होइए, आपको देने का पूरा मौका मिलेगा और आपको एडमिशंस भी पक्का मिलेंगी, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यहां पर। क्लियर है जी? चलो ये चीज, अरे ये ज्यादा जरूरी नहीं है। देखिए पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस में भी कोई टेंशन नहीं है, जो पहले पिछले साल था वही सेम चीज यहां पर है। Physics के अंदर सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन आएंगे, सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन आएंगे। मार्क्स जो है वो आपके पास बेसिकली 140 आपके पास सेक्शन ए में है, 40 आपके पास सेक्शन बी में रहेंगे। सेम आपके पास हर चीज हर जगह पर अप्लाई होगी। टोटल मिलाकर आपके पास 720 नंबर का आपके पास exam होने वाला है। मीन बाय 180 क्वेश्चन ही एक्चुअली आपको अटेम्प्ट करने हैं। 200 क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे। सेक्शन बी के अंदर एवरी सब्जेक्ट में आपके पास 5 ऑप्शनल क्वेश्चंस होंगे, आप उनमें से कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। टोटल मिलाकर आपको करने कितने होंगे? सिर्फ 15 क्वेश्चन करने हैं, 15 से ज्यादा नहीं करने। अगर तो डॉक्टर स्ट्रेंज जी 17 साल उम्र हो जाएगी ना तो कोई टेंशन ही नहीं है, कोई टेंशन ही नहीं है।
आपके सामने देखिए, आपके सामने चीजें पढ़ रहा हूं, मेरे को कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप यहां पर देखो एक बार से, यहां देखो आपके पास पिछले साल की चीजें ही सारी लिखी गई हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए चार नंबर अलॉटेड होंगे, माइनस वन आपके पास अगर आपने गलत कर दिया, जीरो नंबर अगर आपके पास आपने अटेम्प्ट नहीं किया, अगर आपने छोड़ दिया। क्लियर है जी? ये चीज ध्यान करके चलिएगा। अब यहां पर देखो क्या लिखा है, if more than one option is found to be correct, four marks will be awarded to only those who have marked any of the correct option. ध्यान दीजिए, अगर किसी क्वेश्चन के दो आंसर होंगे और दोनों में से अगर एक भी अगर आपने कर दिया होगा तो भी आपको चार नंबर मिलेंगे, टेंशन नहीं लेने की है, ठीक है। फिर देखिएगा, if all the options are found to be correct, the four marks will be awarded to all those who have attempted the question. देखिए यहां पर ना हर साल एक दिक्कत होती थी, क्या दिक्कत होती थी कि बेट बच्चे जो थे वो पेपर अटेम्प्ट कर कराते थे, कई बार उस क्वेश्चन के एक के बजाय दूसरा आंसर भी होता था। NEET की जो आंसर की होती थी उसमें एक ही आंसर दे देते थे। अब देखिए वो क्लैरिफिकेशन आ गई है, अगर एक से ज्यादा आंसर होगा और आपने उनमें से एक भी आंसर किया होगा तो आपको चार नंबर मिलेंगे, बशर्ते अटेम्प्ट किया होना चाहिए। और आपके पास अगर गलत वाला ऑप्शन अटेम्प्ट कर दिया तो माइनस वन ही मिलेंगे, कोई टेंशन नहीं है उस चीज के लिए। नसीम ट्रांसफर सर, NEET में एलिजिबिलिटी कम हुई है ना, ऑलमोस्ट कुछ 45% हुआ है। अरे एक चीज सुनो, ध्यान से सुनो, एलिजिबिलिटी के जो क्राइटेरियाज हैं उनमें कोई भी चेंज नहीं है। हमें लग रहा है कि एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया में चेंज है, कुछ नहीं है, सब कुछ वैसे का वैसा ही है, कोई चेंज होता ही नहीं है। एवरी साल देख लो, कोई चेंज नहीं हुआ, तो टेंशन मत लो, वैसी की वैसी ही चीजें हैं सारी की सारी। देखिए मोड ऑफ examination वही बेसिकली पेन पेपर मोड ही रहेगा। आपके पास अभी भी ऑनलाइन माध्यम से exam नहीं होने वाला है। बड़े सारे लोगों को लगा था कि इस साल ऑनलाइन माध्यम होगा, हम्म नहीं है जी, स्पेसिफिकली मेंशन किया, जरा ध्यान दीजिए। आपके पास ओएमआर शीट्स आपको प्रोवाइड की जाएंगी, बॉल पॉइंट पेन के द्वारा आपको बेसिकली examination सेंटर के अंदर वो ओएमआर भरनी होंगी, कोई ऑनलाइन exam नहीं है, तो ये चीज ध्यान करके चलिएगा। क्लियर है जी? अगर एक बात ध्यान दीजिएगा, यहां पर क्या लिखा गया है, moreover tampering with the OMR at any stage will lead to debarring of the candidate for three year. ऐसा मत कर दीजिएगा कि ओएमआर के अंदर छेद डाल दो, ठीक है, या ओएमआर को काट दो, या ओएमआर को फाड़ कर पकड़ा दो, क्योंकि देखिए तीन साल की जेल हो सकती है।
तो ध्यान कर कर चलना इस चीज को, क्योंकि कई बार होता है ना पेपर अच्छा नहीं हुआ, गुस्से में फाड़ कर वहां पर फेंक दिया, तो देखो वो दिक्कत हो जाएगी आपके लिए। ड्यूरेशन मैंने पहले ही मेंशन कर दी थी, किन किन बेसिकली आपके पास लैंग्वेजेस में ये examination पेपर आपको मिल सकते हैं। English, हिंदी, असामी, बंगाली, गुजराती, मलयालम, कन्नड़ा, मराठी, उड़िया, तमिल, तेलुगु, उर्दू एंड पंजाबी में ये पेपर आपको मिलेगा। कोई भी एक आपके पास मीडियम ऑफ examination आपको पहले ही भरना होगा, उसी में बेसिकली आपका पेपर आपको मिलेगा और वो ऑप्शन आप बेसिकली वापिस से चूज नहीं कर पाएंगे। ये चीज ध्यान कर कर चलना, इस चीज को नहीं पढ़ने की जरूरत है, इसका कोई लेना देना ही नहीं है, ठीक है। ये तो मैंने पहले ही आपको बता दी है सारी की सारी चीजें। तो यहां पर ये वाली चीज हम पढ़ रहे थे, तो ये ध्यान करके चलेगा। देखिए अब क्या लिखा है यहां, देखो अभी जो बेसिकली कौन आए थे ना, सी, नसीम जी आए थे या डॉक्टर स्ट्रेंज जी आए थे, देखिए यहां मेंशन भी स्पेसिफिकली किया है, accordingly the lower age limit shall be as under for candidate of general unreserved general EWS, for candidate of SC, ST, OBC, NCL, physically handicapped category, born on or before 31/12/2006। इससे इस डेट को या इससे पीछे की कोई भी डेट हो, अगर आप उस डेट पर बॉर्न हुए हैं तो इसका मतलब है आप एलिजिबल होंगे, आप examination दे सकते हैं। क्लियर है जी? अब जरा यहां पर ध्यान दो, क्या लिखा है अपर Age Limit के बारे में। एज पर लेटर नंबर ये समथिंग आपके पास यहां है जो आपके नाइन्थ मार्च 2022 का है, received from NMC under graduate medical education board regarding the upper age limit, there is no upper age limit. हमने एक वीडियो बनाया था ना, बहुत सारे बच्चों ने वहां पर भी बहुत गालियां दी थी कि सर ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि अपर एज की लिमिट ना सेट की जाए। तो देखिए यहां स्पेसिफिकली मेंशन हुआ है कि नाइन्थ मार्च 2022 को एक नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंगली अपर लिमिट जो है वो आपके पास सेट ही नहीं है। अब किसी भी एज का व्यक्ति इस examination को दे सकता है अगर वो देना चाहता है, ये चीज ध्यान करके चलिएगा। इसके अलावा आपके पास में और चीजों के बारे में देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीजें तो आपको कहीं पर भी मिल जाएंगी वापस से। एक और देख लेते हैं, यहां देखो, ठीक है जी, qualification and qualifying examination code, यहां पर भी बच्चों को काफी दिक्कत होती है, उसको एक बार देख लेते हैं। अच्छा पानी पी लूं? अरे सब्सक्राइब तो कर दो यार, आप ना सब्सक्राइब नहीं करते हो, पता नहीं क्यों। सब्सक्राइब करने में क्या जाता है यार, लाइक करने में। देखो इसी चैनल के ऊपर ना आपको सिंगल शॉट्स मिलने वाले हैं, आपको वो स्पेसिफिक सिंगल शॉट्स आप देखिए औरों की शक्ल देख देख के बोर नहीं हुए क्या? मैं तो हो जाता हूं। कितना देखोगे, नया चेहरा भी तो देखना चाहिए थोड़ा, मेरे को ट्राई कर लो, कोई दिक्कत हो तो बता दो, ठीक है। ए, एक मिनट का ब्रेक ले लूं, एक मिनट का, थोड़ा सा गर्म पानी पी लेता हूं, बने रहिएगा आप यहीं पर मेरे साथ, ठीक है।
तो यहाँ पे हम qualifying qualification and qualifying examination codes के ऊपर थे और यहाँ पर ये लिखा गया है कि NEET यूजी 2023 के लिए Maharashtra state boards class twelfth HSC का रिजल्ट आने का है, तो फॉर्म में क्या फिलअप करें, ट्वेल्थ अपीयरिंग या फिर रिजल्ट आने के बाद फॉर्म फिलिंग कंटिन्यू करना है। देखिए अगर आपका जो रिजल्ट है वो पहले आ जाता है, है ना, आपका रिजल्ट जो है पहले आ जाता है, जो कि जब तक उस टाइम के ऊपर फॉर्म फिलिंग चल रही है तो उस टाइम के ऊपर आप फिलअप कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यही फिल करिए कि आप ट्वेल्थ अपीयरिंग हैं, क्योंकि बाकी लोगों के कंपैरिजन में क्या होगा, जब आप class 12th के अंदर हैं तो सीबीएसई बोर्ड वालों की बात कर लीजिए या फिर किसी स्टेट बोर्ड वाले बच्चों की बात कर लीजिए, तो सेम चीज सारे, सारे के सारे बच्चों के साथ होगी। जो बच्चे इस बार class 12th को पास करने वाले हैं, है ना, जो बच्चे इस बार class 12th को पास कर कर आगे जाने वाले हैं, वही सारे के सारे बच्चे class 12th अपीयरिंग लिखेंगे। और जो बच्चे पिछले साल अपीयर हो चुके थे और इस बार उस पेपर को फिर से देने वाले हैं, वो अपीयर लिख सकते हैं। ठीक है, ठीक है भाई, आगे चलते हैं। देखो, to be eligible for NEET UG 2023 candidates need to refer to the following table for qualifying examination criteria. Code 01 क्या है? Candidate who is appearing in the qualifying examination that is class 12th in 2023 whose result is awaited. तो जितने भी बच्चे जिनका रिजल्ट अवेटेड है बच्चा जी, वो कोड 01 को फिलअप करने वाले हैं। देखो मेरे साथ रहना, रहना, रात लंबी है और बातें भी लंबी हैं। इंफॉर्मेशन बुलेटिन को हम कंप्लीटली आप बच्चों के साथ डिस्कस करने वाले हैं, तुम्हें परेशान नहीं होना है, बिल्कुल भी टेंशन लेनी है। सारे के सारे सवालों के मैं आ गया हूं ना, सारे के सारे सवालों के हम जवाब यहाँ पे डिस्कस कर रहे होंगे, बस तुम्हें पेशेंस बना के रखना है। कोड 01 की बात कर रहे हैं बच्चा जी, a candidate who is appearing and in the qualifying examination that is class 12th in 2023। अब क्वालिफाइंग examination का क्या मतलब है कि जितने भी बच्चे NEET exam के अंदर बैठना चाहते हैं उनके लिए क्वालिफाइंग जो exam है बेटा जी वो है आपका class 12th। तो जितने भी बच्चों ने class 12th का exam जो क्वालिफाई कर रहे हैं इस साल 2023 के अंदर, उनका जो कोड होगा होगा कोड 01। मेरे को नींद आ रही है, देखो भाई नींद जिन बच्चों को भी आ रही है ना, नींद भगा दो क्योंकि फॉर्म आ गया, अब तो तुम्हें नींद आनी नहीं चाहिए, नींद चैन सब तुम्हारा उड़ जाना चाहिए। लास्ट के सिर्फ तुम्हारे पास 2 महीने बचे हुए हैं, अगर तुमने इन महीनों में मेहनत कर ली। मेरी एक बात ध्यान रखना, जब मैं खुद NEET की प्रिपरेशन करता था ना, और मतलब NEET की प्रिपरेशन से लेके मेडिकल कॉलेज का जो सपना होता है ना वो एक लंबा होता है। जब प्रिपरेशन जब मैंने स्टार्ट करी थी, जब मेडिकल कॉलेज के अंदर लैंड किया ना लास्ट में, तो उसके बीच में एक चीज मैंने नोटिस करी ये कि जब आप पूरा साल मेहनत करते हैं ना, 9 से 10-10 घंटे रोज पढ़ते हैं, और लास्ट के टाइम के ऊपर अगर आप हल्के से भी लेथार्जिक हो गए ना और आपने हल्के से भी प्रिपरेशन छोड़ दी, तो आप बिल्कुल भी मेडिकल कॉलेज के अंदर लैंड नहीं कर पाओगे। मैंने पहली गल, जो गलती करी थी वो यही करी थी फर्स्ट ईयर के अंदर, तुम्हें वो चीज़ नहीं करनी है। लेकिन जब फिर से अटेम्प्ट किया था तब उस टाइम पे मैंने गलती रिपीट नहीं करी थी। तुम्हें कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन को मेंटेन करके रखना है, नींद भगा दो, इस समय सुनो, ठीक है।
चलो भाई आगे चलते हैं। Candidate who is appearing in the qualifying examination 12th in 2023 जो है वो बच्चे वो कोड 01 को फॉलो कर रहे हैं एंड जिनका भी रिजल्ट अवेटेड है वो भी कोड 01 को फॉलो करेंगे। May apply and appear the test but he or she shall not be eligible for admission to the undergraduate medical courses if he or she does not pass the qualifying examination with the required percentage at the time of first round of counseling. इसका बेटा जी ये मतलब है कि अभी तुम फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, सारे के सारे फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। तुम्हें NTA की वेबसाइट के ऊपर जाना है, N T A NEET dot N T dot N I C dot in या फिर N T A dot N I C dot in, वहां पे तुम जाके फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। लेकिन अगर तुम्हारा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा अगर तुम्हारे class 12 के अंदर रिक्वायर्ड मार्क्स जो है वो नहीं आते हैं। ये बिल्कुल ही जनरल इसी चीज है। तो ठीक है, आगे चलते हैं। Candidates who have appeared or are appearing at the qualifying examination with English, Physics, Chemistry and Biology as the main subjects and expect to pass the examination with the required percentage of marks are also eligible to apply. मैंने तुम्हें सेम ही चीज बोली है कि तुम्हारे class 12 के अंदर जितना eligibility criteria NEET exam का होता है उतने जो आपके मार्क्स हैं वो आने चाहिए। ठीक है, फंटास्टिक ट्रेडर का क्वेश्चन ले लेते हैं। बीएससी में admission है, है अगर बीएससी फर्स्ट सेम फेल हुए तो दे सकते हैं। हाँ ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने तुम्हें बताया ना, तुम्हारा सिर्फ 12वीं पास होनी चाहिए, बाकी तुम्हें चिंता परेशानी करने की बिल्कुल ही आवश्यकता नहीं होगी। क्यों? क्योंकि देखो NEET की यार तुम्हें सिर्फ सिंपल फंडा समझना है। कभी भी तुम्हें किसी भी entrance exam के अंदर जाना होता है, वहां पे तुम्हें मिनिमम eligibility criteria को मीट करना होता है। class 12 में तुम पास हो ना, जब तुम बीएससी करने चले गए, बीएससी को वो लोग कंसीडर भी नहीं करेंगे। अगर वो लोग बीएससी को कंसीडर नहीं करेंगे, तुम पास हो रहे हो फेल हो, उससे फर्क ही नहीं पड़ता, है ना। नसीम ट्रांसपोर्ट कह रहे हैं मेरा रिप्लाई देने में कुछ जा रहा है। नहीं भाई दे देंगे रिप्लाई, क्या हो गया, गुस्सा क्या कर रहे हो? ठीक है, तो सर 50% आने के बाद 3 अटेम्प्ट दे सकते हैं। सर 50% आने के बाद 3 अटेम्प्ट देने मिलते हैं ना, बता दो। इसलिए मैं आपको क्वेश्चन नहीं समझ पा रहा हूँ, आप प्लीज इसको एलैबोरेट करिए। ठीक है, हम लास्ट में इसके अंदर कोर्स syllabus भी डिस्कस करेंगे। काफी सारे जो लोग हैं वो कंफ्यूज्ड हैं, है ना। कंफ्यूज किस चीज के लिए हैं कि syllabus आ, कम हुआ बढ़ा, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो कॉन्ट्राइंडिकेशंस थी वो चल रही थी, यूट्यूब के ऊपर धड़ल्ले से बहुत सारी वीडियोस आ रही थी, उसके बारे में हम सच्चाई के बारे में लास्ट में बात करेंगे। लेकिन अभी हम इसके ऊपर चलते हैं। कोड 01 का हम लोग बेटा जी डिस्कस कर चुके हैं। Let's move on to the code number 2। ठीक है, अब आगे जी कोड 2 पे। कोड 2 ध्यान से पढ़िएगा। देखो तुम्हें क्या करना है, मैं तुम्हें सब बताऊंगा, आर एन फैशन ट्रेंड्स, नसीम सब बताएंगे हम तुम्हें, डॉक्टर स्ट्रेंज सब बताएंगे। डॉक्टर स्ट्रेंज क्या मस्त नाम रखा है, बहुत बढ़िया। तो देखो सब बताएंगे, तुम्हें थोड़ा सा पेशेंस रखना है, मेरे साथ साथ रात को जागना है। मैं भी जाग रहा हूं, पता है आज सुबह से लेके अभी तक मैं 15 घंटे ड्राइव करके आया हूं, ठीक है, सुबह से गाड़ी चला रहा हूं कंटिन्यूस, लेकिन मेरी एनर्जी का तुम लेवल देख रहे हो कितना हाई एनर्जी लेवल है, वही तुम्हारे अंदर चाहिए अगर तुमको कल को डॉक्टर बनना है तो, है ना। जब हम medical कॉलेज के अंदर थे सेम चीज हमारे अंदर होती थी और वही सेम चीज तुम्हें खुद के अंदर भी इनकलकेट करनी है। देखो फोटो के साइज हर एक चीज के ऊपर डिटेल वीडियोज आएंगी, लेकिन अभी हम इसके ऊपर बात कर लें, ठीक है।
देखो कोड जीरो टू की हम बात कर रहे हैं, हायर सीनियर सेकेंडरी examination और the Indian School Certificate Examination which is equivalent to class 12th higher senior secondary examination after a period of 12 years of study. The last two, two years of such study comprising of physics, chemistry, biology, biotechnology will shall which shall include practical tests in these subjects and mathematics or any other active subject with English at a level not less than core course for English as a prescribed N, uh, NCERT after introduction of 10 plus 2 plus 3 education structure by the National Committee on Education. जितने भी कैंडिडेट्स जिन्होंने class 12th को ओपन स्कूल से पास किया है वो इस बार एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। जितने भी कैंडिडेट्स जिन्होंने class 12th को आ, पास किया ओपन स्कूल या फिर प्राइवेट कैंडिडेट्स वो इस बार एलिजिबल नहीं होंगे फॉर NEET entrance examination, ठीक है। और ये चीजें जो हैं वो बहुत ज्यादा जरूरी है आपको जानना कि कौन लोग एलिजिबल होंगे और कौन से जो लोग हैं वो एलिजिबल नहीं होंगे। The candidates who have passed class 12th level with biology as an additional subject will also be eligible for MBBS entrance examination. अब क्या होता है कि बहुत सारे जो लोग होते हैं वो मेडिकल के साथ नॉन मेडिकल भी पढ़ते हैं, वो बोथ पढ़ते हैं। तो अगर आपका Biology जो है वो एक अगर एक एडिशनल सब्जेक्ट भी है तब भी आप MBBS के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है जी। आगे चलते हैं। If the institute has uh, if the institute has to consider an examination of an Indian university or of a foreign university to be equivalent to the class 12th under intermediate science examination, the candidate shall have to produce a certificate from the concerned Indian University Association of Indian Universities to the effect that the examination passed by him or her is considered to be equivalent to the class 12 under intermediate science examination. मतलब इसको तुम हल्का समझ लो कि तुम्हें एक्चुअल में कहना क्या चाह रहा है कि देखो जितनी भी पिटिशंस पिछले कुछ टाइम के अंदर फाइल हुई हैं उन पिटिशंस का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर दिया गया है, तो तुम्हें इस चीज के ऊपर ध्यान जो है वो रखना है जो कि कोड टू के लिए रहेगा। कोर्ट में अगर हम बात करें the intermediate pre degree examination in science of Indian university board और other examination body with physics, chemistry and biology biotechnology which shall include practical testing subjects and also English as a compulsory subject, जिन उनके लिए कोड जीरो थ्री होगा। अगला आता है कोड जीरो फोर पे। कोड जीरो फोर जो होगा the pre professional pre medical examination with physics, chemistry, biology, biotechnology and English after passing either the higher secondary examination और द प्री यूनिवर्सिटी और an equivalent examination, the pre professional pre medical examination shall include practical test. देखो प्रैक्टिकल टेस्ट जो है वो होने चाहिए और English जो है बेटा जी वो आपका एक कंपलसरी सब्जेक्ट वहां पर होना चाहिए, उन लोगों के लिए कोड जीरो फोर रहेगा। अब कोड जीरो फाइव, कोड जीरो सिक्स और कोड जीरो सेवन की अगर हम बात कर लेते हैं तो फर्स्ट अगर कोड जीरो फाइव की बात करते हैं, the first year of the 3 years degree a course of a recognized university with physics, chemistry and bio, uh, biology and biotechnology, including practical tests in these subjects, provided the examination is a university examination and the candidate has passed earlier qualifying examination with physics, chemistry and biology with English at not less than the core course. देखो ये बिल्कुल नॉर्मल सी चीजें, बेसिक सी चीजें, उनको उससे पढ़ सकते हो कि तुम्हारा जो कोड नंबर होगा वो कौन सा होने वाला है, क्योंकि कोड नंबर को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको इस फॉर्म को फिलअप करना है, बहुत सारे बच्चे कोड नंबर को गलत करेंगे, तो आपको कोड नंबर को बिल्कुल भी गलत नहीं करना है।
इस वीडियो के अंदर हम लोग कंप्लीट एक डिटेल जो बेटा जी डिस्क्रिप्शन है उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। बस आपको मेरे साथ यहाँ पर बने रहना है, ठीक है। बातें बहुत सारी होंगी, बहुत सारी चीजों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे होंगे। बस एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि आपको रिटेन रहना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे रिटेन नहीं रहेंगे और वो लोग यहाँ से फिर चले जाएंगे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Am I clearly visible to everyone? चलो आगे चलते हैं। ये बिल्कुल बेसिक सी चीजें हैं जो डिस्कस हो चुकी हैं, ठीक है। देखो जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स एलिजिबिलिटी के लिए चाहिए होंगे एमबीबीएस कोर्सेज के लिए, कहाँ पे, एम्स और जिपमर के अंदर, वो सेपरेटली बताए जाएंगे एम्स और जिपमर की वेबसाइट के ऊपर, तो उसको भी आपको एक बारी को नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। तो जब आपका फॉर्म निकल जाएगा या फिर आपका पेपर हो जाएगा, उस समय आपको क्या करना है, उस समय आप लास्ट में इन चीज़ों को देख सकते हो, और ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। जैसे ही आपको देखो बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि जी मुझे एम्स जाना है, बहुत सारों का सपना होता है जी मुझे जिपमर जाना है, लेकिन जब से एम्स और जिपमर का entrance exam NEET के अंदर मर्ज किया गया है, आपको उसके कट ऑफ जो है वो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो आपको चेकआउट करना बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं, तो उस टाइम के ऊपर आप चेकआउट इनको कर सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं। Counselling and reservation for admission to MBBS and BDS course. Admission process की हमने बात कर ली है कि क्या क्या एडमिशन प्रोसेस रहेगा। देखो इन सब चीजों की बात हम तब कर रहे होंगे जब तुम्हारा NEET का exam क्रैक हो चुका होगा। आगे चलते हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल चीजें हैं। देखो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस के बेटा जी जितने भी एस्पिरेंट्स हैं वो सारे के सारे इस बार इस फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा। जिनको नहीं पता मिलिट्री नर्सिंग सर्विस क्या है, मिलिट्री नर्सिंग सर्विस एक ऐसा स्ट्रीम है इंडियन आर्मी का जहां पे आप इंडियन जो आर्म फोर्सेज है वहां पे आप मिलिट्री नर्सिंग सर्विस ऑफिसर बन सकते हैं और डायरेक्टली लेफ्टिनेंट के रैंक के ऊपर वहां पर जाते हैं। और आपकी जो ट्रेनिंग होती है वो एफएमसी पुणे, बहुत सारे और कॉलेजेस हैं, टोटल छह कॉलेज हैं ऑल अक्रॉस the country, और वहाँ पे 220 सीट्स होती हैं, तो आप वहाँ पर भी जा सकते हैं। आप इसका जो फॉर्म है वो भी आप फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल भी रह सकता है अगर आपकी देखो NEET के अंदर का सिलेक्शन नहीं हो पाते है, और ये सिर्फ और सिर्फ लड़कियों के लिए होता है मिलिट्री नर्सिंग सर्विस, आप इसको भी फिलअप कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> चलो आगे चलते हैं। अब देखो हमने नॉर्मल सी बातें करी हैं, इसकी काउंसलिंग की बातें हम बाद में करेंगे जब हम काउंसलिंग के लिए सेपरेट वीडियोस बना रहे होंगे, लेकिन अभी जो तुम्हें जानना जरूरी है वो क्या क्या जरूरी है, हम आगे चलेंगे क्योंकि इसके अंदर 132 पेजेस हैं। अगर हम इसको कंप्लीटली डिस्कस कर लेंगे तो पूरी रात चली जाएगी। तो मैं तुम्हें यहाँ पर वो चीजें बता रहा हूँ जो तुम्हारे लिए जानना बहुत बहुत ज्यादा आवश्यक है। रिजर्वेशन तुम पढ़ सकते हो। देखो जो नॉर्मल नॉर्मल चीजें हैं ना वो मैंने तुम्हें सारी की सारी बता दी हैं, और बाकी की आपको ऋषभ सर ने भी साथ में बता दी हैं। देखो ये वो चीजें हैं जो कि तुम्हें काउंसलिंग के टाइम पे काम आएंगी, तो उस टाइम पे हम काउंसलिंग के लिए अलग से वीडियोस क्रिएट कर रहे होंगे, क्योंकि पहले तुम कोशिश करो कि तुम 600 और 650 नंबर NEET के अंदर किस तरह से लेकर आओगे। ओके, 600 और 650 नंबर लाना बहुत जरूरी है, और तुम ही लेके आओगे और कौन लेके आएगा। तुम देखो पढ़ रहे हो इस टाइम तक, तुम अगर इस मुझे देख रहे हो और इतनी देर तक अगर तुम ऋषभ सर को भी देख रहे थे तो मतलब कि तुम्हारा हो जाएगा, तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पता है क्या होगा, अभी लास्ट के दो महीने होंगे, बहुत ज्यादा स्ट्रेस होगा, किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के अंदर होंगे, फुल syllabus मॉक टेस्ट शुरू हो जाएंगे, तुम्हारे ऊपर स्ट्रेस सब भरा जाएगा, धीरे धीरे करके इतना ज्यादा एकमुलेट हो जाएगा कि पता चलेगा कि यार अब ना मेरा करने का मन सा ही नहीं कर रहा। उस टाइम के ऊपर हिम्मत मत हारना, बस मन के अंदर एक बात सोच लेना कि दिस टू शैल पास, ये बीत जाएगा। और वो सच में बीतता है यार, हमारे टाइम में खुद बीत गया था, तुम्हारे टाइम में भी बीतेगा। तुम्हें भी लग रहा है कि ये मेरी जिंदगी का सबसे बड़ी मुश्किल है, सबसे बड़ा हर्डल है, ये सबसे बड़ा हर्डल नहीं है, इसका जिंदगी के अंदर बहुत सारी और भी चीजें आने वाली हैं। तो बस पैशनेट रहना और डेफिनेटली यार तुम अगर मेहनत कर रहे हो ना तो उसका फल तुम्हें मिलेगा, क्योंकि मेहनत कभी भी किसी की भी खराब नहीं जाती है। बस शर्त सिर्फ इतनी है कि मेहनत तुम्हें उतनी करनी पड़ेगी जो उस लक्ष्य को पाने के लिए सक्षम हो। ऐसा ना हो कि मेहनत आपने थोड़ी सी कम सी कर ली और लक्ष्य की आपकी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई हैं कि भाई मुझे इतना बड़ा लक्ष्य मिल जाए, तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, दिन रात तुम्हें हार्डवर्क करना पड़ेगा। लास्ट के दो महीने बचे हैं, नेटफ्लिक्स की मूवीज देखनी हो, यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देखनी हो, किसी की मोटिवेशन लेनी हो, बिल्कुल जरूरत नहीं है, बिल्कुल जाम पैक हो जाना अब तो, बिल्कुल जाम पैक हो जाना। बस तुम्हें पढ़ाई पे ध्यान देना और कुछ नहीं करना। जितने भी चैनल्स हैं, जितनी भी वेब सीरीज आ रही हैं, जितनी भी वीडियोस आ रही हैं, वो सारी की सारी तुम एक हफ्ते के अंदर निपटा दोगे जब तुम्हारा NEET का exam हो चुका होगा। लेकिन अगर तुम अभी उनके ऊपर टाइम वेस्ट करोगे तो बाद में बहुत ज्यादा दिक्कतें बेटा जी वो आपको सहनी पड़ेंगी। और वो हमने अपने टाइम पे भी नोटिस किया था कि पता क्या होता है, बहुत सारी वीडियोस आ रही होती है, अभी होली आ रही है तो हर एक क्रिएटर, अभी आज ही आशीष चांचलानी की एक वीडियो आई है, धीरे धीरे करके बाकी क्रिएटर्स की भी आएगी। देखो वो लोग तो पैसा कमा रहे हैं, लेकिन तुम्हें अपना समय बर्बाद नहीं करना है, क्योंकि देखो उनके सब्सक्राइबर्स कितने हैं यार, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़, इतने सब्सक्राइबर्स, उन तीन करोड़ लोगों में तुम सिर्फ एक हो, तो उनको तुम्हारी लाइफ से मतलब नहीं है, लेकिन तुम्हें उनकी लाइफ से पूरा मतलब है। तुम्हें तो हर वीडियो देखनी है, तुम्हें इस टाइम पे कुछ नहीं देखना, ना किसी की मोटिवेशन देखनी है। और भगवान के लिए इस टाइम पे ये वीडियो मत देखना how to score six fifty plus marks in last two months, क्योंकि वो नहीं होता, ठीक है, वो सच्चाई है। चलो आगे चलते हैं। सच्चाई सुन के कुछ कुछ लोग चले गए, कोई बात नहीं, हम थोड़ी सी अब झूठी तारीफ कर लेंगे। तो देखो ये रीड लाइन्स हैं कि तुम्हें application form को सबमिट करने से पहले क्या क्या करना है। इसके ऊपर हमने एक कंप्लीट जो बेटा जी वीडियो है वो आपका बना रखा है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी जब आप इस application form को फिलअप कर रहे होंगे, ठीक है। और इसके ऊपर भी कंप्लीट वीडियो आने वाला है। मैंने तुम्हें एक चीज बोल दी है, चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ। हम वो चेहरे हैं जो इस समय बनना शुरू हुए हैं और हम तुम लोगों से हैं और हम तुम्हें बेस्ट क्वालिटी जो कंटेंट है वो यहाँ पर देने वाले हैं। तो इसको सब्सक्राइब करके जाना, बहुत सारे जैसे कंटेंट है यहाँ पर आने वाला है। लेकिन जो मेन चीज है देखो, ये मैं तुम्हें बता दूंगा अगली वीडियो के अंदर आने वाली है। बस अभी मैं और डॉक्टर ऋषभ बस शूट करेंगे इसके बाद, और डेफिनेटली तुम्हारी वीडियो सुबह तक तुम्हें सारी की सारी मिल जाएंगी। आज रात को हमारा सोने का प्लान नहीं है, आज हमने सारी वीडियोस बना देनी है। तो तुम्हें जब तुम सुबह उठोगे तो तुम्हारे पास सारी की सारी वीडियोस तुम्हें वहां पे दिख रही होंगी, बस तुमने देखनी है, फॉर्म भरना है, खत्म, ठीक है। चलो आगे चलते हैं।
application form किस तरह से भरोगे हर एक चीज मैं बताऊंगा, तो टेंशन लेनी तुमने। रजिस्ट्रेशन फीस सब चीजें बताएंगे, सब चीजें अगली वीडियो आने वाली है, ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल सी चीजें हैं, आगे हम तुम्हें लेकर चलेंगे। एप्लीकेशन विदाउट फोटोग्राफ, देखो हर चीज हम डिस्कस करेंगे, बस तुम बने रहो यार, अभी तो समय ज्यादा हुआ भी नहीं है। हम जब पढ़ते थे यार NEET के लिए तो दो, दो बजे का तो पता नहीं चलता था, अभी क्या समय हो गया। लिखो जरा कितने लोग एक्टिव हैं इस समय मुझे देख रहे हैं, लिखो जरा क्या टाइम हो रखा है भाई, मैं तो घड़ी देख नहीं पा रहा हूँ, तुम्हारे पास तो है। देखो जी बिल्कुल बेसिक चीजें हैं, इसलिए स्क्रॉल ऑफ कर रहा हूँ। अच्छा तुम्हें इसका link चाहिए होगा ना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तुम भी पढ़ सकते हो। अगर यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स से नहीं देखोगे तो कहीं और जाके भी देख सकते हो NTA की वेबसाइट पे, है ना। बिल्कुल बेसिक बेसिक चीजें हैं। देखो बैड आइटम्स ये सब, इसके लिए बहुत वीडियोस बननी है अभी, तुम्हें टेंशन नहीं लेनी है। अब तुम्हें लग रहा होगा मैं स्क्रॉलिंग कर रहा हूँ, अगर मैं स्क्रॉलिंग कर रहा हूँ ना, मैं तुम्हें बिल्कुल वैलिड पॉइंट्स बता रहा हूँ, क्योंकि तुम्हारा समय बहुत क्रूशियल है। इसके बाद और वीडियोस आएंगी और मुझे पता है तुम देखोगे यार, जब तुमने फॉर्म फिलअप करना होगा तुम डेफिनेटली उन वीडियोस को देखोगे। तो बस अभी <laughs> तुम मेन मेन चीजें सुनकर जाओ। सर ले लो मेरा एक सब्सक्राइब, अरे thank you so much doctor Strange, बन गए बंदा डॉक्टर हैं। <laughs> कौन सी स्टेट से हो डॉक्टर स्ट्रेंज आप? हम्म, फ्रॉम विच स्टेट? हमारे पास ना बड़ी बड़ी सारी सारी स्टेट से बच्चे आते हैं, तो मैं ना किससे सुनाता हूँ। अभी देखो थोड़ी सी ना हम बड़ी देर से डिस्कस कर रहे थे और डॉक्टर ईशा तुम्हें बड़ी सारी बातें बता रहे होंगे, है ना, लेकिन मैं तुम्हें ना मेडिकल कॉलेज के किस्से सुनाता हूँ कुछ, सुनना चाहोगे? हैं? सुनना चाहोगे कि इस बोरिंग पीडीएफ को फिर से पढ़ें? क्या करें बताओ? दें तुम्हें थोड़ी सी डॉक्टर वाली फील। अरे यस नो तो लिख दो भाई, इकतीस लोग देख रहे हैं। अरे वाह, यस सर। और, और सो गए क्या? क्या, क्या किया हुआ है? ऐसे रखा हुआ है फोन इस तरह और सो गए? <laughs> यस सर सुनाओ। और, और, और देखो भाई यस आनी चाहिए। और सिक्सटी नाइन लाइक्स क्यों है यार? इतने सारे बच्चे वीडियोस देख रहे हैं, वीडियोस देख के चले गए हैं। अच्छा थोड़ी लगता है ऐसे, बुरा लगता है यार। अरे लिखो लिखो यस लिखो, तीस लोग देख रहे हो यार, कम से कम पच्चीस तो लिखो। देखो मैं तुम्हें बड़ी बेसिक और अच्छी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, मैं तुम्हें किस्सा शेयर करूंगा एक बड़ा अच्छा सा। तुम्हें पता है आईसीयू के अंदर जब तुम्हारी पोस्टिंग होगी तो उस टाइम पे क्या होगा, मैं तुम्हें बताऊंगा क्या होगा, लेकिन सिक्सटी नाइन लाइक्स को हंड्रेड लाइक्स करना पड़ेगा, है ना। सिक्सटी नाइन लाइक्स को हंड्रेड लाइक्स करना पड़ेगा। मैं तुम्हें पूरी एग्जैक्ट बताऊंगा, जब तुम्हारी ना आईसीयू के अंदर पोस्टिंग होगी तब तुम क्या करोगे। सिक्सटी नाइन लाइक्स को हंड्रेड बनाओ जल्दी से, मेक इट हंड्रेड। तब तक मैं तुम्हारे एक पेज ढूंढ रहा हूं बड़ी देर से, syllabus वाला। अभी डॉक्टर साहब मुझे दिखा के ही गए हैं, मैं तुम्हें बस उसको ढूंढ रहा हूं। सर पूरा फॉर्म भर दिया, बस फीस भरनी बाकी है। अरे बहुत बढ़िया प्रीत कुमार, शाबाश। अरे सुनने नहीं किसी को किससे, कल को बनना नहीं तुमने डॉक्टर, आईसीयू पोस्टिंग होती है, मैं तुम्हें किससे सुनाने वाला हूँ। तुम यस नो ही नहीं लिख रहे, right? Yes guys come on. अभी तो बारह ही बजे हैं, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, हैं?
देखो काफ़ी सारे गैजेट वगैरह हैं यहाँ, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। सर फीस सबमिट नहीं हो रही है, अरे हो जाएगी, डोंट वरी, बहुत सारा ट्रैफिक है इस टाइम वेबसाइट पे, चिंता मत करो, हो जाएगा, बहुत लोग कर रहे हैं, थोड़ा संतुलन रखो बेटा जी, अभी तो समय है फॉर्म की फिलिंग में, कुछ नहीं होगा, डोंट वरी, कल भर देना। यार इसमें ना तो बहुत इन्फॉर्मेशन होती है, मैं तुम्हारी जो काम की इन्फॉर्मेशन है ना उसको निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं चाह रहा था कि तुम्हारे साथ एक किस्सा शेयर करता, बस आ गया। देखो मैं तुम्हारे साथ शेयर कर देता हूँ, जब तुम्हारी कल को आईसीयू पोस्टिंग्स होंगी, बहुत हेक्टिक होती हैं, है ना, और तुम्हें आईसीयू पोस्टिंग्स ऐसे नहीं मिल जाएंगी कि तुमने एमबीबीएस कर लिया और तुम्हें आईसीयू पोस्टिंग्स मिल गई हैं। पता है क्या होगा सर, बट रैंक पे इफेक्ट तो नहीं पड़ेगा। अरे नहीं नहीं, रैंक पे इफेक्ट क्यों पड़ेगा तुम्हारा, कैसी बातें कर रहे हो बेटा जी। अगर रैंक पे इफेक्ट पड़ना होता तो जो बच्चे लास्ट डे को फॉर्म भरते हैं उनको तो लास्ट में रैंक आना चाहिए, है ऐसा नहीं होता, डोंट वरी। अरे कुछ नहीं होगा, डोंट वरी, डोंट वरी। देखो जब कल को तुम्हारी आईसीयू पोस्टिंग्स होंगी ना, आईसीयू पोस्टिंग्स एक ऐसी चीज़ होती है जो हर बंदे का सपना होता है, और वहाँ पे हर एक हॉस्पिटल के अंदर ना बहुत सारे लोग होते हैं, ठीक है, और मतलब बहुत कुछ होता है। तो मैं तुम्हें समझाने वाला हूँ कि अभी एक्चुअल में होता क्या है। जब तुम्हारी आईसीयू पोस्टिंग्स होंगी, देखो शुरुआत में तो तुम्हें आईसीयू पोस्टिंग्स नहीं मिलेंगी, जब तुम मेडिकल कॉलेज के अंदर जाओगे ना तुम्हारी पहले सिलेक्शन होएगी, सिलेक्शन होने के बाद जब तुम्हारा पहला दिन शुरू होगा, पहले दिन कुछ नहीं होता, पहले दिन ना डर लगता है, है ना, डर लगता है कि हम, अब डर भी लगता है, खुशी भी होती है, मतलब बड़ी सारी चीजें वहां पर हो रही होती हैं। ऑटो फोकस, ऑटो फोकस, तो बड़ी सारी चीजें ना उस दिन हो रही होती हैं। लेकिन मैं तुम्हें आगे किस्सा कंटिन्यू करूंगा, मुझे लाइक्स यार बढ़ते दिख ही नहीं रहे हैं, क्या कर रहे हो भाई तुम लोग, हैं? <laughs> ऐसे कैसे चलेगा दोस्तों? देखो जिस दिन पहले दिन जाओगे ना मेडिकल कॉलेज में, तो मैं किस्से सुनाने वाला हूँ मस्त मस्त से। सर ओबीसी सर्टिफिकेट के बारे में, अरे बताएंगे भाई तुम्हें, मैनुअल कर दो। तो बड़े सारी चीजें होती हैं, है ना, उसके बाद syllabus डिस्कस करेंगे। बारह बज रहे हैं, मुझे पता है नींद आ रही होगी भाई, सुबह से पढ़ रहे हैं बच्चे हैं, डॉक्टर बनने वाले हो कल को। अरे बहुत बढ़िया, सेवेंटी लाइक्स कर दिए भाई, सौ करो यार इनको, ऐसा कैसे चलेगा। रात के बारह बज रहे हैं ना, तैतीस लोग देख रहे हैं, मजा आ रहा है यार। देखो जिस दिन तुम्हारा पहला दिन होगा ना मेडिकल कॉलेज का, उस दिन तुम्हारी खुशी भी होगी अंदर से और डर भी लग रहा होगा तुम्हें। तुम अलग अलग डिपार्टमेंट्स में जा रहे होंगे, तुम्हें समझ नहीं आ रहा होगा कि जाना कहाँ पे है, तुम सीनियर से बात कर रहे हो। तो सुबह सुबह का जो दिन होता है ना वो एक इंट्रो वगैरह में चला जाता है, और इसके बाद फिर शाम का समय आता है। उस टाइम पे तुम्हें सीनियर्स बुलाएंगे, है ना, उस टाइम पे तुम्हें सीनियर्स बुलाएंगे, और सीनियर्स बुला के ना, अब एक होती है प्रॉपर रैगिंग जो पहले हुआ करती थी, लेकिन अब ना बड़ी फ्रेंडली सी रैगिंग होती है, तो उसमें तुम्हें नचवा दिया जाएगा, मतलब फन पर्पस के लिए उन चीज़ों को किया जाता है, तो तुम्हें इतना सीरियस नहीं लेना, और जो हो रहा होगा ना उसको तुमने बस इंजॉय करना है। क्योंकि पता है क्या होता है, हम ना शुरुआत में बड़ा बारी करते हैं कि हम बड़े इगोइस्टिक हैं, लेकिन तुम्हारे जो ये बंदे आज तुम्हारी रैगिंग लेंगे ना, ये तुम्हारी जो रैग लेंगे, कल को यही तुम्हारे सहारा होंगे। जब तुम्हारे तुम फर्स्ट ईयर में चले जाओगे, तुम्हारे पेपर होने होंगे ना, इतना सारा वास्ट syllabus होता है, इतनी मोटी मोटी बुक्स होती हैं, वहां से क्या पढ़ना है, कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, हर एक चीज तुम्हें वो लोग बताएंगे। तो तुम्हें बिल्कुल कोऑपरेट करना है, जो वो करने को बोलेंगे, जो वैलिड होगा करने का वो कर देना। और उस टाइम तुम्हें लगा कि यार हमारी बेइज्जती हो रही है, इज्जत ना मेडिकल कॉलेज के घुसते ही मान लो कि ये तुम्हारी इज्जत है, ठीक है, ये रिमोट तुम्हारी इज्जत है, तुमने इस इज्जत को उठाना है और उसको साइड में रख देना है। पता है क्यों? क्योंकि मेडिकल कॉलेज का जो वाइवा होता है ना, वो ऐसी चीज होती है जिसमें तुम्हारी जिंदगी में इतनी बेइज्जती नहीं होगी जितनी वहां हो जाती है। प्रोफेसर आएगा, दुनिया भर की तुमने ड्रग्स पढ़ रखी होगी, दुनिया भर की तुमने एनाटॉमी पढ़ रखी होगी, दुनिया भर की भर की तुमने फिजियोलॉजी पढ़ रखी होगी, दुनिया भर की तुमने फार्मा पढ़ रखी होगी, लेकिन वो जो एग्जामिनर जब तुमको फंसाने पे आएगा ना भाई साहब, तुमसे वो ऐसा सवाल पुटअप कर देगा ना जो तुम्हें दूर दूर तक नहीं आता होगा। मेरा कैमरा बंद हो गया पर मेरी मेरी कहानी जारी है, है ना, मैं बस इसकी बैटरी चेंज कर रहा हूं, तब तक तुम मेरी कहानी सुनो, है ना। होगा क्या कि जब तुम इन चीजों को कर रहे होंगे तो उस टाइम के ऊपर मेडिकल कॉलेज का जो वाइवा होता है उसके अंदर बहुत घनघोर बेइज्जती होती है, और सिर्फ वो तुम्हारी नहीं होगी, ये हर मेडिकल कॉलेज के अंदर जितने बच्चे पढ़ रहे हैं ना उन सबकी घनघोर बेइज्जती होती है। तो तुमने सीरियस तो बिल्कुल ही नहीं लेना कि यार मेरे साथ ही पता नहीं क्या हो रहा है, क्योंकि ये बेटा जी तुम्हारे साथ नहीं हो रहा होगा, ये सबके साथ होगा। और पहले से तुमने ये ध्यान रखनी है, उसके बाद धीरे धीरे करके तुम्हारा सब सीन सही हो जाएगा। और जैसे तुम मेडिकल कॉलेज के अंदर MBBS के पूरे के पूरे अपने सालों को कंप्लीट कर लोगे ना, उसके बाद तुम लोग NEET पीजी की तैयारी करोगे। और उसके बाद क्या होगा कि कुछ टाइम के बाद अगर तुमने एनेस्थीसिया ब्रांच ली है ना, अगर तुमने एनेस्थीसिया ब्रांच ली तो वहां पे तुम्हारी पोस्टिंग्स होंगी, है ना, क्लिनिकल पोस्टिंग्स होंगी। और उन पोस्टिंग्स के अंदर क्या होगा, इज्जत भी लाइक मैं क्या जॉब छोड़ दूं, हाँ हाँ बस जॉब छोड़ देती है इज्जत मेडिकल कॉलेज में। अरे बहुत बहुत घनघोर बेइज्जती होती है बेटा वहां पे, है ना। अब तुमको लगेगा कि सर हम तुम्हारी तो बड़ी इज्जत है, अभी तक थी बेटा, उसके बाद नहीं होती मेडिकल कॉलेज में, है ना। बाहर होंगे तुम डॉक्टर साहब सबके लिए, सब बोलेंगे तुम डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब। तुम जब हॉस्पिटल में जा रहे होंगे ना, पता क्या होता है, फर्स्ट ईयर में जब तुम जाओगे या सेकंड ईयर में जाओगे तो तुम ना तुम्हें ना हॉस्पिटल में जाने का एक्सपोजर मिलता है, क्योंकि जो मेजोरिटी मेडिकल कॉलेजेस होते हैं उन मेडिकल कॉलेज के अंदर पता क्या होता है, हॉस्पिटल्स कंबाइंड होते हैं। तो जो नए नए बच्चे आए होते हैं MBBS first year second year के अंदर ना, वो घूम रहे होते हैं। तो जब ना तुम तुमने स्टेट डाल के रखा होगा और तुम बिल्कुल एप्रन में घूम रहे होगे, जब तुमसे मरीज पूछेगा ना कि डॉक्टर साहब ये बता दो, भाई साहब क्या फील आएगी तुम्हें, <laughs> मतलब क्या फीलिंग होती है वो। और जब तुम्हें वो डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब बोलना शुरू कर देंगे ना, तुम्हारा एक अंदर से और बदल जाएगा, तुम्हारी पर्सनैलिटी बदलने वाली है, है ना। बहुत बढ़िया, जितने लोग लाइक करेंगे उनकी पर्सनैलिटी बदलेगी। क्या यार तुम 71 लाइक्स बैठ लेके बैठे हुए हो हैं, चलो इसको 100 करो, उसके बाद हम syllabus डिस्कस करते हैं।
जो कि इस बार syllabus होने वाला है। बड़े भरी बहुत कंट्रोवर्सी क्रिएट करी गई है इसके ऊपर। मुझे सौ लाइक्स चाहिए, उसके बाद आगे स्टोरी को मैं कंटिन्यू करूंगा, नहीं तो ऐसे कंटिन्यू नहीं करूंगा। मैं नहीं बता रहा तुम्हें, मैं बाकी लोगों की तरह नहीं बताऊंगा तुम्हें कि मैंने रील बना दी कि ये हो रहा है तीस सेकंड के अंदर या एक यूनिट के अंदर। मैं तुम्हें एग्जैक्ट कहानियां बताऊंगा। इनिशियली मैंने शुरू कर दिया मेडिकल कॉलेज के पहले दिन से, उसके बाद मैंने तुम्हें बताते बताना शुरू कर दिया जब तुम्हारी पोस्टिंग होना शुरू हो जाएंगी फिर क्या क्या होगा उसके ऊपर ही बात करेंगे। Make the likes to be hundred, मतलब मजा आएगा तुम्हें बात करके, है ना। ऐसा नहीं होगा कि तुम्हें हवा में बातें बता दी, ये एक्सपीरियंस चीजें हैं। बहुत बढ़िया, चलो <clears throat> start करते हैं। देखो कोर्स syllabus में Physics Chemistry और Biology का जो syllabus है आपका, वहां पर Physics की अगर हम बात करते हैं तो जो आपके टॉपिक्स रहेंगे physical world and measurement, kinematics के अंदर तुम्हें पता है motion in a straight line और तुम्हारा मोशन इन अ प्लेन आ जाएगा, laws of motion आएगा, work energy power, motion of system and particles and rigid body, ठीक है। उसके बाद gravitation, properties of bulk matter, thermodynamics, behaviour of perfect gases and kinetic theory, oscillation waves. बड़ा बेसिक सा syllabus यार जो होता है ना। और Physics के अंदर भी सेम टू सेम चीजें इन्होंने यूनिट्स के नाम जो बेटा ना वो यहाँ पर लिख रखे हैं, है ना। तो इन लोगों ने यहाँ पे यूनिट्स के नाम लिख रखे हैं, तो बड़ी बेसिक सी चीजें हैं। उसके बाद क्लास इलेवन के अंदर भी सेम ही syllabus तुम्हारा रहेगा। तो जो इस टाइम के ऊपर बड़ी सारी कंट्रोवर्सी फैली हुई थी कि तुम्हारा syllabus रिड्यूस हो गया है दोस्तों, वो नहीं है यार। तुमने फालतू की रील्स पे टाइम नहीं वेस्ट करना है ना। बड़ा बड़ी बहुत स्पेसिफिक रहना पड़ता है तुम्हें। तुम्हारा जो प्रोफेशन है it's going to be very serious. वहां पे रोज ऐसे ऐसे इवेंट्स होंगे ना जो तुमने कभी सोचे नहीं होंगे। तुम्हारे सामने मरीज मर रहा होगा, तुम कुछ कर नहीं पाओगे, ऐसी कंडीशंस होती हैं। तुम्हारे सामने वो मर रहा होगा, तुम उसको सीपीआर देके बचा भी पाओगे, तुम वो भी कर सकते हो। अलग अलग कंडीशंस होंगी, बहुत तुम्हें वोलेटाइल बनना पड़ेगा और उसकी शुरुआत अभी से कर दो। अगर तुमको डॉक्टर बनना है कल को, डॉक्टर की तरह सोचना शुरू कर दो, उसकी तरह बिहेव करना शुरू कर दो, और डेफिनेटली तुम उस पर्सनालिटी को ना अपने अंदर लेकर आओ और तुम्हारा पढ़ने का खुद से ही मन कर जाएगा, है ना। सर फिर सेम मार्क्स पे डिफरेंट रैंक ही होते हैं। बेटा जी इसमें बड़े सारे रीजंस होते हैं प्रीत कुमार। पहला रीजन ये हो जाता है कि आपका कौन सा अटेम्प्ट है, पहली चीज़ ये हो जाती है। फिर दूसरी चीज़ ये होती है कि Biology के मार्क्स को कंसीडर किया जाता है। फिर एक और होता है कि एज क्राइटेरिया को कंसीडर किया जाता है। तो उसमें बड़े सारे फैक्टर्स होते हैं। सर जिसकी एज ज़्यादा होती है, हाँ ये सारी चीज़ें होती हैं। डॉक्टर सेंज भी एक्सप्लेन कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, बिल्कुल नॉर्मल सा syllabus है यार, तुम्हें टेंशन नहीं लेनी। बायो के अंदर भी सेम ही चीज़ है, diversity in living world, structural organization in animals and plants, cell structure and function, plant physio, human physio. Twelfth के अंदर यूनिट्स के नाम लिख रखे हैं। तुम्हें पता है, तुमसे बेटर कोई नहीं जानता यार, पता है तुम्हें। तुम्हें ना अपनी एनसीईआरटी को इतनी बार पढ़ लेना, इतनी बार पढ़ लेना है ना कि तुम्हारी दिमाग के अंदर एक एक शब्द उसका छप जाए। कोशिश करो कि उसको रीड करो, है ना, रीड करना शुरू करो एनसीईआरटी को और पढ़ाई करना शुरू करो। डेफिनेटली तुम्हारी सिलेक्शन होगी। पता सिलेक्शन उस बच्चे की नहीं होती जो डिस्टर्ब्ड रहता है।
जो बच्चा कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है, सिलेक्शन उस बच्चे की होती है जो कंसिस्टेंट रहता है, जो बच्चा फोकस्ड रहता है, और वो बच्चा जो कि एक जगह के ऊपर टिक कर रहता है। मल्टीपल चैनल्स के ऊपर अब लाइव स्ट्रीम शुरू हो जाएंगी, ठीक है। One shot one shot one shot तुम्हें यूट्यूब पे देखने को मिलेगा। फिर पंद्रह सोलह तारीख के बाद एक्सपेक्टेड क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे, लेकिन तुम्हें चुनना है कि तुम्हें कहाँ पे देखना है। हम तुम्हें दी बेस्ट कंटेंट देंगे, तुम्हें बस सब्सक्राइब का बटन दबा देना है, ठीक है। आज हमारा टारगेट है कि हमें one thousand like, one thousand subscribers करने हैं। ये तो तुम लोगों का प्यार है यार, एक महीने के अंदर पता है वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हो गए, और ये तुम्हारा प्यार है और हमारी डेडिकेशन है जिस हिसाब से हम आप बच्चों के लिए काम करते हैं। हमें नींद ही नहीं आती रात को। मैं और डॉक्टर ऋषभ इस टाइम पे भी अकेडमी के अंदर बैठे हुए हैं, तो हमें पता है कि तुम्हारे लिए क्या जरूरी है, तुम्हारे लिए क्या बनाना है। हम तुम्हारे लिए वो काम करेंगे, बस तुम्हें चिंता नहीं करनी है, बस पढ़ाई पे ध्यान देना है। चलो आगे चलते हैं। कंटेंट्स ऑफ क्लास 11 syllabus, देखो ये बेसिक सी चीजें हैं, इनमें कुछ कुछ ऐसे सेगमेंट्स होंगे, कुछ कुछ ऐसे सेक्शंस होंगे जहां से कुछ कुछ चीजें रिमूव हुई होंगी। तो मैं तुम्हें link डाल दूंगा, वहां से तुम इनको एक बारी को मैच कर लेना बस, लेकिन चैप्टर्स वही सेम टू सेम रहेंगे। और जो बताया गया था कि syllabus डिलीशन हुआ है वो सीबीएसई बोर्ड के अंदर बेटा जी पहले हो गया था, इस टाइम के बाद फालतू में व्यूज के लिए हाइप बना दी थी, वो कुछ नहीं है, वो फालतू की चीज़ है। तुमने बस इस पीडीएफ को पढ़ लेना है, इसमें कुछ खास है नहीं यार। जो चैप्टर्स हैं, चैप्टर्स के अंदर जो मल्टीपल सब टॉपिक्स होते हैं, जो लोगों ने पढ़ रखे हैं ऑलरेडी, वही सारे के सारे यहाँ पे लिखे हुए हैं। ये हो सकता है कि इक्का दुक्का ना तुम्हें उससे फर्क पड़ना ही नहीं चाहिए यार। तुमने, तुम NEET के एस्पिरेंट्स हो, तुमने टोटल 98 चैप्टर्स पढ़ रखे हैं, 38 चैप्टर्स बायो के पढ़ रखे हैं, 30-30 चैप्टर्स Physics और Chemistry के पढ़ रखे हैं, तो तुम्हें टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत ही नहीं है। तो उसमें तुम्हें कोई भी जो प्रॉब्लम है बेटा वो बिल्कुल भी नहीं आएगी, है ना। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो कुछ इस तरह से मूव करेंगी। ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है और बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे रहेंगी, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस वगैरह नहीं लेके जाएंगे, इसके लिए बहुत टाइम है। तुम्हें इस टाइम जो समझना है वो ये समझना है, पहली चीज़ पेपर किस दिन है, दूसरी चीज़ भरना कहाँ है, तीसरी चीज़ आ, पेपर की ड्यूरेशन कितनी है, चौथी चीज़ कितने नंबर का है। क्लियर है इतना? पहले से भी डिस्कस कर लेते हैं कितने नंबर का है। कितने नंबर का है भाई? 720 का है, है ना। ये नहीं करना कि 200 नंबर का है और मल्टीप्लाई बाई 4 करके 800 कर दो। 720 का पेपर है, कितने क्वेश्चंस आएंगे? 200 आएंगे। किसके सेगमेंट के अंदर? बॉटनी के 50, जूलॉजी के 50, 50 Chemistry, 50 Physics. कब कब हमारे फॉर्म रिलीज हुए? आज हुए हैं। आज का डेट है 6 मार्च। अब कब फॉर्म क्लोजिंग हो जाएगी? 6 अप्रैल को, ठीक है। 6 अप्रैल को क्लोजिंग हो जाएगी। कब लास्ट पेमेंट करने का टाइम है? ग्यारह बज के पचास मिनट रात को, 6 को, ठीक है। उसी के साथ में examination सेंटर क्या होगा वो तुम लोग भरोगे, एडमिट कार्ड के ऊपर लिखकर आ जाएगा, बाकी सारे के सारे डिटेल्स एडमिट कार्ड के ऊपर आ जाएंगी। अगली चीज, जो syllabus क्या चेंज हुआ है, नहीं हुआ है। अगली चीज, कोड भरना है, कोड भरने के लिए तुम उसको पढ़ सकते हो, मैंने भी तुम्हें एक्सप्लेन कर दिया है, डॉक्टर साहब ने एक्सप्लेन कर दिया, तो तुम उसको भी पढ़ सकते हो, वो बड़ा आसान चीज है। अगली चीज, तुम्हें और क्या समझ में आना चाहिए, क्या syllabus से कुछ डिलीशन हुआ है? जी नहीं। अगर कुछ डिलीशन हुआ होगा तो इक्का दुक्का टॉपिक्स डिलीट हुए होंगे, जो कि बताया जा रहा है कि ये ये स्पेसिफिक चैप्टर्स अभी चल रही थी ना वीडियोस, कि हो सकता है कि NEET 2023 के अंदर ही बच्चों ये आपके चैप्टर्स डिलीट कर दिए जाएं। हो सकता है कि ऊपर ना दुनिया भर के व्यूज लाते हैं लोग, है ना, और तुम ही लोग होते हो जो देते हो।
है ना? तो तुम्हें लोग होते हो देते हो उन चीज़ों को, तो टेंशन तुम्हें बिल्कुल भी नहीं लेनी और बस मस्त रहना है, है ना? तो देखो तुम्हें इतनी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, उसके अलावा तुम्हें बस इतना ध्यान रखना है कि पेपर की ड्यूरेशन कितनी है, तीन घंटे बीस मिनट है, दो सौ मिनट का तुम्हारा पेपर का ड्यूरेशन होगा। इतनी चीज़ें तुम्हें बस क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा तुम्हें इस टाइम पे और कुछ ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अगली वीडियो मेरी आएगी या डॉक्टर साहब की आएगी, वहां पे हम तुम्हें एक्सप्लेन कर रहे होंगे कि बस क्या एक्सप्लेन कर रहे होंगे पता है तुम्हें, हम तुम्हें ये एक्सप्लेन कर रहे होंगे कि तुम्हें फॉर्म को भरना किस तरह से है, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को हम लोग एक बार फिर से एक्सप्लेन कर रहे होंगे, हर एक चीज़ को हम शॉर्ट्स की फॉर्मेट में एक्सप्लेन कर रहे होंगे। बहुत मेहनत करने वाले हैं आज तुम्हारे लिए रात को हम, तुमने भी जागना है, पढ़ना है, हम भी पढ़ रहे होंगे, ठीक है, तुम्हारे लिए पढ़ रहे होंगे, तुम्हारे लिए, क्योंकि वन शॉर्ट्स तो बनाने हैं यार, बहुत सारा काम करना है अभी, है ना, बहुत सारा कंटेंट बनाना है, और जब ये सारा का सारा कंटेंट तुम्हारे लिए बन जाएगा तो डेफिनेटली यार तुम्हारी सिलेक्शन होगी। तुम वो बच्चे हो जो मेहनत कर रहे हो। रात के समय साढ़े बारह हो रहे हैं और ये बच्चे इस समय बैठे हुए हैं। ये कंसिस्टेंसी, ये लेवल ऑफ डेडिकेशन होना चाहिए। देखो मैं तुम्हें कोचिंग का नाम किसी ने पूछा है, मैं तुम्हें वो तो नहीं बता सकता, लेकिन तुम्हें बताता हूँ कि तुम्हारी डेडिकेशन कितनी होनी चाहिए। हमारी क्लास सुबह ना दस बजे शुरू होती थी, तो मैं उठता था सुबह छः बजे और रात को सोता था दो बजे, है ना। प्रॉपर जो प्रिपरेशन है उसके अंदर तुम्हें टाइम डिवोट करना पड़ता है। NEET की प्रिपरेशन के अंदर टाइम डिवोट करो, चीज़ें तुम्हारी बहुत अच्छे तरीके से सॉर्ट हो जाएंगी। अगर तुम इनको करना शुरू करोगे ना तो डेफिनेटली कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि तुम्हें वहां तक पहुंचा देंगी। बहुत सारे लोग आएंगे तुम्हें ये बोलेंगे कि ये स्ट्रैटेजी यूज कर लो, ये स्ट्रैटेजी, पर मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम्हारी स्ट्रैटेजी तुम्हारे अलावा कोई भी नहीं बना सकता। मैं कल को बोल दूंगा ना, डॉक्टर साहब कल को बोल देंगे हम ये स्ट्रैटेजी बना के बच्चों को दे देते हैं, हम बनाते ही नहीं यार, ऐसे काम करते ही नहीं है। क्यों नहीं करते? क्योंकि तुम्हें पता है कि बेटा तुम्हारा syllabus कितना हो रखा है, है ना, हम नहीं जानते वो चीज़। अब मैं तुम्हें आगे बोल दूं कि भाई तुमने दिन के अंदर चार चैप्टर करने हैं, बट अभी तक तुमने दिन का एक टॉपिक नहीं पढ़ रखा, तुम्हारे फ्लो ही नहीं है पढ़ने का। मैं तुम्हें आगे नहीं बोल सकता बेटा कि बारह घंटे पढ़ो, वो तुम्हें खुद से डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरा लेवल क्या है, मैं अभी तक किस तरह से प्रिपरेशन कर रहा था, मैं किस तरह से प्रिपरेशन कर रही थी, और आगे का मुझे शेड्यूल क्या बनाना है। बस ये ध्यान रखना कि इस टाइम के ऊपर लास्ट के समय के अंदर ना, आ, सर एक्चुअली मैं आकाश में हूँ, सर मैं आकाश में हूँ और मेरा वीकली टेस्ट का स्कोर पाँच सत्तर एवरेज है, क्या चांसेस हैं? यार देखो पाँच सत्तर एवरेज है ना, इस टाइम के ऊपर और मेहनत करने की जरूरत है। कंसेप्ट्स को ब्रश अप करो, पिछले ईयर के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उन प्रीवियस ईयर पीवाईक्यूज को लगाना शुरू करो। पीवाईक्यू लगाने का पता है सबसे बड़ा फायदा क्या होता है? हमें ये पता चल जाता है कि पिछले सालों के हिसाब से किस पैटर्न के अंदर जो पेपर था वो आप बच्चों का आया था और इस बार क्या क्वेश्चन आ सकता है। देखो पता क्या होता है, एक तरह के क्वेश्चन ऐसे होते हैं, देखो मेरे पास यहाँ ना मॉड्यूल पड़ा हुआ है एक हमारे अकेडमी का, तो यहाँ पे हमने लेवल वाइज जो क्वेश्चन है वो दे रखे हैं, लेकिन लेवल वन लेवल टू के अंदर हम नए क्वेश्चन देते हैं बिल्कुल फ्रेश, लेकिन लेवल थ्री के अंदर क्या करते हैं, वहां पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठा के दे देते हैं। वो क्यों देते हैं? क्योंकि बच्चे को पता चल पाए कि जो चैप्टर उसने पढ़ा वहां से एग्जैक्टली किस साल के अंदर किस तरह का क्वेश्चन आया था और इस चैप्टर से किस तरह का जो सवाल है वो आता है। तो पीवाईक्यूज के ऊपर इस टाइम पे काम करना शुरू करना, लगा लेना सारे के सारे मॉक टेस्ट सीरीज। अभी तुमने एक इंस्टीट्यूट का नाम लिया है, उसके अलावा दो से तीन इंस्टीट्यूट्स की और लगा लेना, काफी चांसेस होंगे कि तुम्हारी जो सिलेक्शन है वो हो जाएगी, है ना।
बस सर मैं हूँ। देखो तुमने टेंशन नहीं लेनी है, सब सही होगा। तुमने एम्स का सिलेक्शन निकालने है, तुमने कैटेगरी सोचनी ही नहीं है। AIIMS Delhi should be your only target. AIIMS Delhi को सोच के चलो। देखो एम्स दिल्ली तुम सोच के चलोगे ना, देखो अगर तुम्हें सोचना ही है तो सबसे बड़ा सोचो ना यार, क्यों तुम कंस्ट्रेन हो जाते हो अपने स्टेट के मेडिकल कॉलेजेस के अंदर? स्टेट के मेडिकल कॉलेजेस के अंदर तुम्हें कंस्ट्रेन होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम यार कुछ बड़ा करने के लिए बने हो, NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो ना, 720 नंबर का सबका पेपर है ना, तुम कोशिश करो कि तुम्हें एम्स दिल्ली फोड़ना है, है ना। एम्स दिल्ली के अंदर तुम सिलेक्शन लेकर आओगे और तुम ही लेकर आओगे यार, तुम पढ़ रहे हो और तुम मेहनत कर रहे हो, खुद की मेहनत के ऊपर, पेरेंट्स की ब्लेसिंग्स के ऊपर और भगवान के आशीर्वाद के ऊपर ना हमेशा भरोसा रखना, तुम्हारा ना सब कुछ सही होगा। तो इसी तरह से बस तैयारी करते रहना, बस मोटिवेटेड रहना और हो जाएगा यार। पता है अब ना डिमोटिवेशन होना शुरू होगी, मॉक टेस्ट के अंदर नंबर नहीं आएंगे, बहुत कुछ होगा, घर से गालियां भी पड़ेंगी, बड़ा कुछ होगा, लेकिन तुमने टेंशन नहीं लेनी। ये एक लाइफ का फेज है, ये गुजर जाएगा, लेकिन गुजरने के बाद तुम्हारे लिए जिंदगी अच्छी बनाएगा या खराब बनाएगा, ये तुम्हारी लास्ट के दो महीने की मेहनत डिसाइड करेगी। हो सकता है तुम पढ़ रहे होंगे, है ना, तुम पढ़ रहे होंगे यार पिछले एक साल से, लेकिन पता है क्या है, लास्ट की दो महीने की मेहनत इतनी ज्यादा जरूरी होती है, जिसके अंदर आप रिवीजन कर रहे होंगे, पीवाईक्यूज को सॉल्व कर रहे होंगे, जहां पे बाकी लोग क्या कर रहे होंगे, इधर उधर जाके लोगों के वीडियोस देख रहे होंगे, motivation six fifty, seven hundred twenty, is it still possible, six fifty plus तीस दिनों के अंदर कैसे लाएं, पंद्रह दिनों के अंदर कैसे लाएं, दो महीने के अंदर कैसे लेकर आए। आजकल तो नया ट्रेंड बन गया है ये बोलने का कि साढ़े छह सौ प्लस दो महीने में नहीं आ सकते, तुम तो बेवकूफ हो, है ना, लोगों के दो दो लाख व्यूज करा। अब बोलोगे भैया बेवकूफ कैसे बोल दिया हम। देखो बड़े बड़ों की ना बात जो है ना वो बुरी नहीं माननी होती, दिल पे लेनी होती। मैंने तुम्हें क्या बोला था, तुमने मेडिकल कॉलेज जाना है, ये क्या था जो पुराने मुझे देख रहे हैं, इज्जत, इज्जत को क्या करना है, साइड में रख के जाना है, क्योंकि वहां पे वो नहीं रिटेन रहती है, है ना। तुम्हें फील होगा बहुत सारी चीजें अच्छी तुम्हारी लाइफ के अंदर होने वाली है, बस तुम पढ़ाई करते रहो, बस तुम्हें सिर्फ इतना करना है, लास्ट का टाइम है, बिल्कुल भी फोकस को लूज मत करना। यहाँ पे सीरीज स्टार्ट होने वाली है। देखो आज मुझे जितने दिख रहे हैं ना, तुम कंसिस्टेंटली मेंटेन हो इतने टाइम से, रोज क्लास होती है शाम को सात चालीस पे, आ जाया करो यार। उसके अलावा पूरा दिन क्लासेस चलती हैं और तुम्हारे लिए ना टीचर जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। हम सोचो इस टाइम तक अकेडमी में बैठे हुए हैं, अगर हम नहीं थक रहे ना यार तो तुम तो थक ही नहीं सकते। तुम्हारी उम्र में तो हमारे अंदर इतनी भयंकर एनर्जी थी ना कि बस करना है तो करना है, और वही कंसिस्टेंसी और वही मोटिवेशन तुम्हें अपने अंदर लेकर आना है। और जब तुम वो लेकर आ जाओगे ना एक बार, तो तुम्हें लगेगा, तुम्हें ना जब तुम सोते हो, जो तुम्हारा चैप्टर खत्म हो रहा है ना, तुम्हारी किताब साइड में पड़ी होनी चाहिए बिस्तर पे, जो तुमने चैप्टर खत्म किया ना, सुबह उठते ही तुम्हारी आंखें ना उन चैप्टर्स के ऊपर वापस आनी चाहिए। इतना लेवल ऑफ डेडिकेशन। खाना खाना कम कर दो, क्यों कम कर दो, और न्यूट्रिटिव खाना खाना शुरू करो। खाने को स्लॉट्स के अंदर खाना शुरू कर दो कि थोड़ा थोड़ा करके खाओ ताकि नींद ना आए। जो खाना इस टाइम पे तला हुआ होता है जो कि नींद कॉज करता है, क्योंकि क्या होगा, बायो पढ़ने बैठोगे, लास्ट का टाइम है, समझ नहीं आ रहा वो करेंगे क्या, जब डायरेक्शन नहीं होते ना लाइफ के अंदर तो पता है क्या होता है, नींद आती है। और नींद तुम्हें बिल्कुल भी लेके जानी है, बस खुद का प्लान बनाओ अच्छे से। और एक काम और कर लेना, पता है क्या, एक ना खाली कागज लेना और खाली कागज के ऊपर ना डीआर लिखना, डीआर के आगे अपना नाम लिख दो, जैसे डॉक्टर स्ट्रेंज ने लिखा हुआ है।
ठीक है, डॉक्टर सीजन लिखा हुआ है, वैसे करके अपना नाम लिख दो, और वो सच का नाम लिखना है तुमने, ये तो मूवी का नाम है लेकिन सच का नाम लिखना है, क्योंकि तुम कल को वो बनने वाले हो यार। तो अगर तुम कल को कुछ बनने वाले हो, एक नाम बात सुनी तुमने, fake it until you make it, उस तरह से जीना शुरू कर दो, उस तरह से लाइफस्टाइल को क्रिएट करना शुरू कर दो। टेंशन तुमने नहीं लेनी है, इसके ऊपर डिटेल्ड वीडियोस भी आएंगी और तुम्हें हम बिल्कुल शॉर्ट कंसाइज वीडियोस के अंदर भी हर एक चीज को समझा रहे होंगे। बस अब जाओ, फॉर्म को फिलअप अगर रात को करना चाहते हो, अगर अकाउंट में पैसे हैं पंद्रह सौ रुपये है ना, क्योंकि हमारे टाइम तो नहीं होते थे इतने, घर से मांगने पड़ते थे। अगर घर पे ही हो या अकाउंट में है इतने पैसे तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। सत्रह सौ रुपये का फॉर्म है, फिलअप कर सकते हो, रात को फिलअप कर कर सोना है ना। और अगर चाहते हो कि भैया आपको बताएं या फिर डॉक्टर साहब को बताएं तो वो भी बता देंगे, टेंशन लेनी तुमने, बस या तो आज सो जाओ, पढ़ाई कर लो, या फिर फॉर्म भर लो, है ना। ठीक है फिर Archana Kumari, thank you so much, most welcome everyone, love you all and bye bye. ध्यान रखो अपना, गुड नाइट। पेरेंट्स की ब्लेसिंग्स लेते रहना। एक बात ध्यान रखना, माँ बाप का जो आशीर्वाद होता है ना वो बहुत ऊंचा होता है। भगवान की बड़ी से बड़ी जो मुश्किलें पैदा तुम्हारी जिंदगी के अंदर हो जाती है ना, माँ बाप का आशीर्वाद उन सब चीज़ों को काट देता है, उन सब चीज़ों का काट होता है एक। तो बस तुम्हें ये नहीं समझना कि हम बहुत बड़े हो गए हैं, क्योंकि इस उम्र में लगता है कि हम बहुत बड़े हो गए हैं बेटा, पर हम बहुत बड़े नहीं हुए हैं, हम अभी बहुत छोटे हैं, है ना। हम अपने पेरेंट्स से कभी बड़े नहीं हो सकते, उन्होंने हमें जन्म दिया है और वही हमारे कर्ता धर्ता हैं। बस उनकी ब्लेसिंग्स लेते रहो। वो जब तुम सिलेक्शन लेकर आओगे ना, एक मैं खुश होऊंगा, एक डॉक्टर साहब खुश होंगे और एक तुम खुश होंगे, और सबसे ज़्यादा खुश पता है कौन होंगे? तुम्हारे पेरेंट्स होंगे। तुम्हारे जब फेस के ऊपर वो ग्लो होगा ना, तो तुम्हारी मम्मी तो हो सकता है रोज आए यार, वो होता है मोमेंट, है ना, और वो आ मोमेंट होता है, रिकॉर्ड कर लेना, मुझे भेजना, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, ध्यान रखो।